हमारे पास कुछ 3 घंटे का वर्कशॉप है प्यारे बच्चों, ठीक है। इस वर्कशॉप में हमने करना क्या है, इस वर्कशॉप में हमने कुछ टेक्निक्स के ऊपर काम करना है। देखें आप लोग माशाल्लाह से लॉ पढ़ चुके होंगे, ठीक है, अभी अपने रिवीजन फेज में होंगे, तो एक बहुत बड़ा मसला बच्चे को ये होता है कि मैं रिवाइज करूँ क्या, मैं एक बार लॉ पढ़ चुका हूँ क्या वापस से पढ़ूँ। तो इंशाल्लाह आज की क्लास में कुछ टेक्निक्स आपको पता चल जाएंगी जिससे आपको ये फायदा हो जाएगा कि यार हमने लॉ को पढ़ना किस तरीके से, ठीक है, किस तरीके से आपकी ग्रिप में चीजें होनी चाहिए। अच्छा, इन टेक्निक्स के बाद इंशाल्लाह इसको अप्लाई करेंगे, किसमें अप्लाई करेंगे, पास्ट पेपर्स में। और हम कोशिश करेंगे कि हम कौन से वाले पास्ट पेपर्स करें, कोशिश कौन सी करनी है भाई, कौन से वाले पास्ट पेपर्स करें, जो हमारे पास विंटर 2022 लास्ट टाइम का था, जो हमारे पास समर 2022 लास्ट टाइम का था, फिर हमारे पास लेट से विंटर 21 और समर 21, मतलब मोस्ट प्रोबेबली जो हमारे पास ओपन बुक पॉलिसी वाले एरिया थे या ओपन बुक पॉलिसी जब हमारे पास थी और वो जो सवाल हमारे पास थे, इंशाल्लाह हमने कोशिश करनी है कि उसको हमने क्या करना है, उसको अटेम्प्ट करना है। जब उसको हम अटेम्प्ट करेंगे तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या होगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज ये होगी कि हमने बैठ के ये एनालाइज करना है, ये डिस्कस करना है कि यार इसके अंदर हमने ये आंसर लिखा क्यों है, ठीक है, इसके अंदर हमने ये आंसर क्यों लिखा है, इसमें ये वाला आंसर भी तो एप्लीकेबल हो सकता था, ये लॉज एंड रेगुलेशन भी तो एप्लीकेबल हो सकती थी। क्या यहाँ तक बात समझ आती है सबके? यहाँ तक क्लियर हो बच्चों? बेहतरीन हो गया, बेहतरीन हो गया। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इंशाल्लाह ये जो टेक्निक है, इंशाल्लाह जो आज हम डिस्कस करेंगे, ये जो टेक्निक है जो इंशाल्लाह आज डिस्कस करेंगे, इस टेक्निक के ऊपर इंशाल्लाह मंडे ऑनवर्ड्स हमारे पास इंशाल्लाह रोज एक ना दो दिन कोई ना कोई सेशन हो रहा होगा जिसमें हम एक टॉपिक को लेंगे और उसको पूरा कवर करेंगे, उसको प्रिसाइसली कंसाइसली कवर करने की कोशिश करेंगे और उससे रिलेटेड जितने पास्ट पेपर्स हैं, जितने सवाल हैं, जितनी क्वेरीज हैं, इंशाल्लाह उसको भी एड्रेस करेंगे, ठीक है। तो आज सिर्फ एक थोड़ा सा आपको एक फ्लेयर देना है कि यार किस तरीके से पेपर icap पूछ रहा है, हम लोगों ने किस तरीके से उसको अटेम्प्ट करना है, और अभी जो आप लोगों ने लॉ पढ़ना है या लॉ रिवाइज करना है, 5-6 दिन तो सबने एलोकेट किए होंगे, तो अभी जो आपने 5-6 दिन लॉ पढ़ना है तो इसको किस तरीके से आपने पढ़ना है, किस तरीके से चीजों को एनालाइज करना है और मार्किंग किस तरीके से करनी है। क्लियर है हम सारे यहाँ तक? चले बेहतरीन हो गया। तो स्टार्ट करें बच्चों, कोई सवाल हो आपका तो मुझसे पूछ सकते हैं, बस थोड़ा मुझे जवाब देते रहिएगा ताकि मैं स्टार्ट करता रहूं, सही है। कोई सवाल हो आपका आप मुझसे पूछ सकते हैं, लेकिन इंशाल्लाह ये मेरा वादा है आपसे कि अगर ये 2-3 घंटे आप लगा देंगे आपको एक अच्छी डायरेक्शन इंशाल्लाह मिल जाएगी, एक बहुत जबरदस्त डायरेक्शन मिल जाएगी और चांसेस है कि इंशाल्लाह पेपर पास हो जाएगा।
चलें जी स्टार्ट करें। बिल्कुल असद हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। और जब आप एक बार इंशाल्लाह सेशन ले लेंगे तो आपको एटलीस्ट समझ आ जाएगा कि यार अभी जो आपके पास टाइम बचा है इसमें आपने पढ़ना किस तरीके से चीजों को लेके चलना है। डन हो गया बच्चों। चलें जी, थोड़ा सा एक एरिया को हम देखते हैं और इस एरिया से icap 15 नंबर का सवाल लाजमी पूछता है, सही है। इस एरिया से icap 15 मार्क्स का सवाल लाजमी पूछता है और बच्चे को इसमें सवाल को पिक करने में और एक अच्छा रेलिवेंट आंसर बनाने में थोड़ा सा मसला हो जाता है, ठीक है। और इसके अंदर बहुत सी चीजें, कुछ चीजें आपस में लिंक भी हो रही है, कुछ चीजों की इंटरप्रिटेशन भी है। तो हम कोशिश करते हैं कि इन सारे एरियाज को आज देखने की कोशिश करते हैं। हमारे पास सेक्शंस बड़े लिमिटेड है, लेकिन हमारे पास ये 10-15 मार्क्स लाजमी हमारे पास आते हैं, सही है। अगर आप 15-20 मिनट मुझे थोड़ा सा देंगे तो मैं आपको सिर्फ ओवरव्यू दूंगा इसका। उसके बाद जब पास पेपर्स में आएंगे तो वो सबसे इंपॉर्टेंट एरिया हमारे आज के वर्कशॉप का, कि जब हम इंशाल्लाह पास पेपर अटेम्प्ट कर रहे होंगे तो हमें समझ आ जाएगा कि icap की साइकोलॉजी क्या है, वो बच्चे से एक्सपेक्ट क्या कर रहा है, ठीक है, और हम एज अ स्टूडेंट किस तरीके से उसको एड्रेस कर सकते हैं। बच्चों ये बात समझ आती है। ये सेक्शंस आपने पढ़े हुए होंगे, नहीं भी पढ़े हुए होंगे, मैं क्विकली आपको एक इंशाल्लाह ओवरव्यू देने जा रहा हूँ और फिर उसके बाद ठीक 15-20 मिनट बाद हम इंशाल्लाह सवाल, सर रिमशा का सवाल है क्वेश्चन को कैसे हैंडल करना है ये भी गाइड कीजिएगा। पास पेपर हैंडल नहीं हो रही, लिंकिंग बहुत मुश्किल हो रही है। अगर मैं आपको सिर्फ एक चीज दिखा दूं प्यारे बच्चों, स्क्रीन सबको दिख रही है? अच्छा, ये एक समरी है, ये एक समरी है, सिर्फ क्विकली इसका ओवरव्यू करना है। उसके बाद हमने करना क्या है, उसके बाद विंटर 22 का एक सवाल है, विंटर 22 का एक सवाल है। और अगर आप सिर्फ आंसर को देख लें, सिर्फ इस आंसर में आप देख लें तो कौन सा लॉ इसमें एप्लीकेबल हो रहा है, कौन सा लॉ एप्लीकेबल नहीं हो रहा है, सब कुछ पहले से आपके लिए रेडी करके रखा हुआ है, ठीक है। और यही जो डिस्कशन होगी वर्कशॉप की सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको समझ में आ जाएगा कि लॉ पढ़ना कैसे, लॉ को रीड करना है, लॉ को किस तरीके से हाईलाइट करना है, ये इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। ये 15-20 मिनट, तो अगर एक 15-20 मिनट अगर हम ओवरव्यू लेने जा रहे हैं तो उस ओवरव्यू के बाद ये सारे सवाल है, समर 22, विंटर 22, लास्ट अटेम्प्ट, इन सबके आंसर्स तक कैसे लिखने, सेक्शन क्या लिखा हुआ है, ये ओपन बुक पॉलिसी है, इसको पेपर में कैसे लिखना है, यहां तक एक्सप्लेनेशन है। क्या यहां तक बात समझ आती है? और इसके अंदर कौन सा कानून अप्लाई होगा, कौन सा कानून अप्लाई नहीं होगा, उस एंगल से भी इंशाल्लाह चीजों को देखेंगे।
क्लियर है बच्चों यहां तक? तो ये सारी चीजें आज की क्लास में करनी है। तो वर्कशॉप से हमें इंशाल्लाह आइडिया हो जाएगा, मंडे से इंशाल्लाह और इसको डिटेल में लेके चलेंगे और हर एक एरिया को, लाइक शेयर्स बहुत लिंकिंग वाला एरिया है ना, शेयर्स के अंदर कंपनीज एक्ट भी है, सिक्योरिटीज एक्ट भी है, फिर उसके बाद PSX rule book भी है, फिर पब्लिक ऑफरिंग रेगुलेशन भी है। तो इतने सारे जब एरिया है इसको कैसे समेटे, सही है, प्राइवेट प्लेसमेंट भी है, तो इन सारी चीजों को कैसे समेटे इंशाल्लाह एक दो घंटे के सेशन से और एक दो घंटे के एक अच्छे से हैंड आउट से इंशाल्लाह सारी चीजें कवर हो जाएंगी। तो अभी अभी जो मेरी आपसे बस रिक्वेस्ट ये है, मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि थोड़ा सा जिस तरीके से मैं लेके चलने की कोशिश कर रहा हूं वो साइकोलॉजी आप समझने की कोशिश करेंगे, इंशाल्लाह आपका पेपर पास हो जाएगा। अच्छा देखें, हमारे पास इसको अगर मैं इस तरीके से आपको समझाऊं, हमारे पास मसला क्या है? हमारे पास मसला यह है कि अगर कंपनी और SECP के दरमियान कोई डिस्प्यूट वगैरह चल रहा है, कोई मैटर चल रहा है, कोई प्रोसीडिंग्स चल रही है, तो कंपनी और SECP section 276 के तहत, सेक्शन 276 के तहत कहां जा सकती है? mediation एंड कॉन्सिलिएशन पैनल में जा सकती है, सही है, mediation एंड कॉन्सिलिएशन पैनल में जा सकती है। ये पैनल किसने बनाया होता है? ये पैनल SECP ने बनाया होता है। बस 15 मिनट मुझे दीजिएगा, मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे रहा हूं ताकि आपको आइडिया हो जाए। अच्छा, कितने लोग ये mediation arbitration पढ़ चुके हैं? पढ़ चुके हैं तो चलिए फिर सेशन इंशाल्लाह करने में बड़ा मजा आएगा, ठीक है, जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त। तो ये कंपनी और SECP के दरमियान, ठीक है, अगर आप रिकॉल भी नहीं कर पा रहे तो कोई मसला नहीं है, अभी 15 मिनट में इंशाल्लाह कोई। अगर कंपनी और SECP के दरमियान, फॉर एग्जांपल SECP ने कंपनी को एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का कोई शो कॉज नोटिस भेज दिया, सही है, और कंपनी कहती है तुमने गलत भेजा है, अब कैसे आप इसको मैटर को रिजॉल्व करेंगे? तो आप mediation एंड कॉन्सिलेशन पैनल में जा सकते हैं, सही है। अच्छा, अगर सेक्शन 277 के तहत, सेक्शन 277 के तहत company versus stake holders, stake holder में कौन आ जाएगा? स्टेक होल्डर्स में कौन आ जाएगा? स्टेक होल्डर्स में कंपनी के मेंबर्स भी आ सकते हैं, क्रेडिटर्स भी आ सकते हैं, सही है, मेंबर्स भी आ सकते हैं, क्रेडिटर्स भी आ सकते हैं, कोई भी आ सकता है। अगर इन दोनों के दरमियान भी कोई फड्डा हुआ हुआ है, अगर इन दोनों के दरमियान भी कोई डिस्प्यूट हुआ हुआ है, तो इसको आप कहां रेफर, तो ये लोग कहां रेफर कर सकते हैं? ये लोग भी इस मैटर को कहां रेफर कर सकते हैं? mediation एंड कॉन्सिलेशन पैनल में, जो SECP ने बनाया ताकि मैटर रिजॉल्व हो जाए, ताकि मैटर रिजॉल्व हो जाए, ठीक है। अच्छा, सेक्शन 278 कहता है, सेक्शन 278 कहता है कि यार ठीक है, अगर फॉर एग्जांपल कंपनी का किसी भी स्टेक होल्डर के साथ या किसी के साथ भी अगर कोई डिस्प्यूट चल रहा है और अगर एग्रीमेंट के तहत अगर उन्होंने एग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि हम जब भी डिस्प्यूट होगा तो किसको रेफर करेंगे, ये मैटर सारे arbitration में रेफर करेंगे, तो फिर ये मैटर कहां जाएगा? ये फॉर्मल कोर्ट में जाने से पहले, एसईसीपी के पास जाने से पहले ये मैटर किसको रेफर होगा? ये arbitration को रेफर होगा, सही है। ये हमारे पास, तो आप समझने की कोशिश करें कि हेडिंग क्या है। हेडिंग ये है कि यार कोई भी डिस्प्यूट है, कोई भी मसला है, उसको रिजॉल्व करना है, सही है। तो उसको रिजॉल्व करने के लिए तरीके क्या है कि अगर फड्डा कंपनी और एसईसीपी के दरमियान है तो आप ये काम कर लें, अगर कंपनी और स्टेक होल्डर के दरमियान कोई मसला है तो आप ये वाले काम कर लें, आप mediation कॉन्सिलिएशन पैनल को रेफर कर सकते हैं। या अगर कंपनी और स्टेक होल्डर के दरमियान कोई मसला है और एग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि arbitration इंगेज होगी तो आप आर्बिट्रेटर के पास चले जाएं। क्या यहां तक बात समझ आती है? बेहतरीन हो गया, बेहतरीन। तो ये तो हमारे पास एक बहुत ही कोई 3 से 4 लाइंस के सेक्शन है, सही है, 3 से 4 लाइन के सेक्शन है। मेजोरिटी आपने पढ़ा होगा, आगे जाके सवाल जब हम देखेंगे तो हमें ये पता चल जाएगा कि इन सेक्शंस को पढ़ना कैसे होता है, सही है, और पेपर में लिखना कैसे होता है। तो बस 15 से 20 मिनट आप मुझे दीजिएगा, इंशाल्लाह आपका बड़ा फायदा होगा बच्चों। अच्छा, सेकंड चीज आप इसको इस तरीके से समझने की कोशिश करिएगा। ये क्रेडिटर है, इसने नॉर्मली कंपनी को क्या दिया हुआ होगा? लोन दिया हुआ होगा, ठीक है। और ये कंपनी बनाने वाले कौन लोग होंगे? ये कंपनी बनाने वाले मेंबर्स या फिर शेयर होल्डर होंगे। ये बात समझ आती है सबके। अच्छा, अगर हमारे पास फॉर एग्जांपल कंपनी अगर इस क्रेडिटर और मेंबर्स के साथ किसी किस्म की कोई reconstruction वगैरह करने जा रही है या restructuring करने जा रही है या कोई कॉम्प्रोमाइज करने जा रही है, कॉम्प्रोमाइज का मतलब क्रेडिटर ने लेट से कंपनी को 100 मिलियन का लोन दिया हुआ था, कंपनी रीपे नहीं कर सकती, तो वो कहता है कि जी आ जाए चले restructuring करते हैं, ठीक है। अगर ऐसे कोई मामला होने जा रहे हैं तो यहाँ पे आपके पास जो अप्लाई हो जाएगा वो सेक्शन 279 अप्लाई हो जाएगा, सही है। और 279 में ये क्रेडिटर भी, ये कंपनी भी और ये मेंबर भी किसके पास जाएगी एप्लीकेशन लेके, किसके पास एप्लीकेशन लेके जाएगी? ये एप्लीकेशन लेके जाएगी कोर्ट या कमीशन के पास, डिपेंड करता है कंपनी कौन सी है, कोर्ट या कमीशन के पास। और अगर इस कंपनी ने या क्रेडिटर ने या मेंबर अगर कोर्ट के पास एप्लीकेशन लेके जाएंगी और अगर कोर्ट या कमीशन ने सैंक्शन कर दी, क्या सैंक्शन कर दी कि जी ठीक है क्रेडिटर की या मेंबर्स की मीटिंग कॉल की जाए और उनसे अप्रूवल ली जाए, क्रेडिटर्स या मेंबर्स की मीटिंग कॉल की जाए और उनसे अप्रूवल ली जाए, तो इसका मतलब है फिर एक मीटिंग होगी, इसका मतलब एक मीटिंग होगी और मीटिंग से पहले हमारे पास नोटिस जाएगा, नोटिस के साथ कुछ चीजें लगेंगी हमारे पास, सही है, नोटिस के साथ कुछ इंफॉर्मेशन अटैच होंगी, वो इंफॉर्मेशन के ऊपर क्या सेक्शन है हमारे पास, सेक्शन 281 है। उस इंफॉर्मेशन से रिलेटेड हमारे पास कौन सा सेक्शन है कि ये जो restructuring होने जा रही है, जो स्कीम ऑफ अरेंजमेंट है, इससे रिलेटेड आपने सारी की सारी इंफॉर्मेशन सेक्शन 281 के तहत देनी है, उसके मटेरियल फैक्ट्स वगैरह आपने बताने, ठीक है। ये कुछ बात समझ आती है हमें।
फॉर एग्जाम्पल हैस्कॉल है, हैस्कॉल के पैसे खा के बैठा हुआ है ना नेशनल, हैस्कॉल ने नेशनल बैंक के पैसे खा के बैठा हुआ है, तो नेशनल बैंक यहाँ पे क्रेडिटर है और कंपनी जो है वो हैस्कॉल है। तो अगर उसने restructuring वगैरह करनी है और कंपनी restructuring नहीं कर रही, जवाब नहीं दे रही, तो क्रेडिटर के पास ये राइट है कि कोर्ट के पास जा सकता है और कहता है भाई ये एक स्कीम ऑफ अरेंजमेंट है, आप काइंडली मीटिंग कॉल करवाएं, ठीक है। तो कोर्ट एक ऑर्डर देगा कि भाई मीटिंग कॉल करनी, तो उसमें सबको आना पड़ेगा, क्यों? Because court का ऑर्डर होगा या कमीशन का ऑर्डर होगा। इसी तरीके से अगर इसी तरीके से प्यारे बच्चों, काशिफ बिल्कुल बिल्कुल इसी तरीके से अगर कंपनी और मेंबर आपस के कोई मामलात हैं कि वो किसी कंपनी को reconstruction करना चाह रही है, एमलगमेट करना चाह रही है, रीऑर्गेनाइज करना चाह रही है, क्लासेस में बहुत सी प्रैक्टिकल एग्जांपल हमने डिस्कस की थी, अभी सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूं कि अगर वो reconstruction करना चाह रही है, amalgamation करना चाह रही है, तो मसला ये है, इसका मसला क्या है? इसमें से मसला ये है कि फॉर एग्जाम्पल एक कंपनी है, होल्डिंग कंपनी है, इसकी सब्सिडरी 1 है, इसकी सब्सिडरी 2 है, इस सब्सिडरी 1 का एक क्रेडिटर है जिसने सब्सिडरी 1 को लोन दिया हुआ था, ये S1 S2 के साथ मर्ज होने जा रही है, ये S1 S2 के साथ मर्ज होने जा रही है, तो लोन तो मैंने S1 को दिया था और अगर ये S1 S2 के साथ मर्ज हो जाएगी तो जाहिर सी बात है राइट्स एंड ऑब्लिगेशन भी S2 में मर्ज हो जाएंगे। क्या S2 की इतनी कैपेसिटी होगी कि वो क्रेडिटर को पैसा दे सके? फॉर एग्जांपल S2 400 million के एक्यूमुलेटेड लॉसेस में, फॉर एग्जांपल S2 400 million के एक्यूमुलेटेड लॉसेस में, तो यहां पे लॉ कहता है, यहां पे लॉ आपसे कहता है कि अगर ऐसे मामलात भी हो रहे हैं तो चूंकि कंपनी और मेंबर्स के दरमियान के मामलात हैं तो यहां पे भी आपको एक काम ये करना पड़ेगा, यहां पे भी आपको काम ये करना पड़ेगा कि सेक्शन 279 तो अप्लाई करना ही करना पड़ेगा, इसके साथ साथ सेक्शन 281 भी अप्लाई होगा। सेक्शन 279 तो अप्लाई करना ही होगा, साथ में आपने सेक्शन 281 की रिक्वायरमेंट को भी अप्लाई करना होगा। सही है, रिक्वायरमेंट क्या है थोड़ी देर में गो थ्रू कर लेते हैं। क्या यहां तक बात समझ आती है बच्चों? अच्छा, लेकिन अगर कोई amalgamation होली ओन्ड सब्सिडरी की है, होली ओन्ड सब्सिडरी की है, तो यहां पे लॉ आपसे कहता है, यहां पे आपसे लॉ कहता है कि क्रेडिटर की अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं है, क्रेडिटर की अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं है। सही है, 282 सही है, 282। तो क्रेडिटर्स की अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं, क्यों? Because wholly owned subsidiary कोई मसला ही नहीं है भाई, मेरा शेयर कैपिटल है, मेरी कंपनी दो का अमलगमेट कर दूं, आपका कोई मसला नहीं है इसके अंदर, सही है। तो अगर होली ओन्ड सब्सिडरी है तो मुझे क्रेडिटर की अप्रूवल लेने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन 282 के तहत अगर होली ओन्ड सब्सिडरी नहीं है और दो कंपनीज को मैं आपस में मर्ज करने जा रहा हूं या अपने साथ मर्ज करने जा रहा हूं या अमलगमेट करने जा रहा हूं, तो यहां पे क्रेडिटर की अप्रूवल लेना लाजमी है। क्रेडिटर को तो कोई एतराज नहीं है, अगर क्रेडिटर को एतराज नहीं है तभी ये amalgamation हो सकती है, अदरवाइज ये amalgamation नहीं हो सकती। क्या यहां तक बात समझ आती है बच्चों?
अच्छा, एक और चीज बताएं, एक और चीज बताएं, ये जो क्रेडिटर है, ये जो क्रेडिटर है, इसने कंपनी को क्या दिया होगा प्यारे बच्चों? कंपनी को कोई पैसे दिए हुए होंगे। तो एक तरीके कार तो ये है कि अगर कंपनी उसको डिफॉल्ट कर जाती है, कंपनी के हालात खराब है, तो ये क्रेडिटर क्या कर सकता है? ये क्रेडिटर कोर्ट में एक एप्लीकेशन दायर कर सकता है और कह सकता है कि जी मुझे restructuring करवानी है, आप काइंडली क्रेडिटर्स की मीटिंग कॉल करें। यहां तक बात समझ आती है? तो एक तरीकेकार तो क्रेडिटर के पास ही है। क्रेडिटर के पास और क्या तरीकेकार मौजूद है? क्रेडिटर के पास कोई और तरीकेकार मौजूद है? जबरदस्त जबरदस्त। अगर ये कंपनी फॉर एग्जांपल फ्रॉड कर रही है, या इसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, या इसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, तो ये जो क्रेडिटर है, ये जो क्रेडिटर है, किसका किसका दरवाजा दस्तखत कर सकता है? कोर्ट का। और कोर्ट को ये कह सकता है कि भाई क्या अपॉइंट करें, क्या अपॉइंट करें? एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट करें। क्या अपॉइंट करें? एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट करें, because ये तो कंपनी चला ही गलत रहे, ठीक नहीं चला रहे, ठीक है। तो क्रेडिटर के पास एक तरीकेकार ये भी है। अच्छा, क्रेडिटर अगर मुझे बताएं, एक चीज बताएं, अगर ये क्रेडिटर एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, अगर ये क्रेडिटर, और इसके लिए जाहिर सी बात है जो क्रेडिटर होगा इसके पास एटलीस्ट 60% होना चाहिए, बिल्कुल। अच्छा, अगर ये क्रेडिटर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है तो कोई और राइट है इस क्रेडिटर के पास कि वो पैसा इकट्ठा कर सके कंपनी से या पैसा वापस से ले सके? हाँ जी, अगर ये क्रेडिटर एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है और अगर कंपनी इसको पैसा नहीं दे रही तो क्रेडिटर्स के बुक में ये क्या कहलाएगा? क्रेडिटर्स के बुक में ये क्या कहलाएगा? प्यारे बच्चों, अगर ये क्रेडिटर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है तो इसके ऊपर कॉर्पोरेट restructuring एक्ट अप्लाई हो जाएगा और ये कॉर्पोरेट restructuring कंपनी को ये पोर्टफोलियो ट्रांसफर कर सकता है, ये कंपनी को पोर्टफोलियो ट्रांसफर कर सकता है। वो कहता है यार ये जो स्कीम वगैरह देनी है, क्रेडिटर को स्कीम वगैरह देनी है, ये मेरी एक्सपर्टीज नहीं है, आप एक काम करें, आप ये restructuring करवाएं, ये नॉन परफॉर्मिंग एसेट में आपको ट्रांसफर। आप समझ रहे हैं किस तरीके से कानून से कानून निकले जा रहे हैं बच्चों? क्या यहां तक बात समझ आ रही है? अच्छा, अगर ये क्रेडिटर एक क्वालिफाइंग क्रेडिटर है, अगर ये क्रेडिटर एक क्वालिफाइंग क्रेडिटर है, क्या मतलब?
कि अगर उसके पास 3/4 of the value of asset है, अगर उसके पास 3/4 of the value of asset है, तो वो क्या कर सकता है, वो कोर्ट के पास जा सकता है और कोर्ट को कहता है कि जी आप मेडिएट करें, आप बीच में इन्वॉल्व, जिस तरह वाइंडिंग अप में सुपरविजन ऑफ कोर्ट होती है, इस तरह आप मुदाखलत करें, आप मुदाखलत करें और ये mediation करवाएं हमारे और क्रेडिटर के दरमियान। क्या यहां तक बात समझ आ रही है? तो सर सेक्शन 279 में, यार ये ना छेड़ो ना, कौन छेड़ रहा है? तो ये सेक्शन 279 में भी कोर्ट था और यहां पे भी कोर्ट था, तो दोनों में फर्क क्या है भाई? भाई सेक्शन 279 में भी कोर्ट था और यहां पे भी कोर्ट है, दोनों में फर्क क्या है? बच्चे बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। नहीं, फर्क क्या है दोनों में? कोर्ट को आपने सेक्शन 279 में भी इन्वॉल्व किया है, सही है। अगर आप सेक्शन 282 के तहत सेक्शन 2 अगर कोई रीऑर्गेनाइजेशन होने जा रही है, amalgamation होने जा रही है, तो यहां पे भी कोर्ट को इन्वॉल्व किया हुआ है। सर यहां पे कोर्ट का काम सिर्फ एक चीज है, कोर्ट का काम है ऑर्डर देना, सिर्फ और सिर्फ ऑर्डर देना कि मीटिंग कॉल की जाए, मीटिंग कॉल की जाए। समझिएगा मेरी बात को, सही है। मेंबर्स और क्रेडिटर्स और कंपनी ने आपस में अपने मामला तय पाने, क्रेडिटर्स और मेंबर्स ने या क्रेडिटर्स और कंपनी ने आपस में मामला तय पाने, ठीक है। यहाँ पे कोर्ट की इन्वॉल्वमेंट नहीं होगी, कोर्ट सिर्फ एक ऑर्डर पास करेगा कि यार आप एक मीटिंग कॉल करें, क्रेडिटर्स की एक मीटिंग कॉल करें और इस लोन को रीस्ट्रक्चर करवाया जाए। क्या यहाँ तक बात समझ आती है? लेकिन अगर ये जो क्वालिफाइंग क्रेडिटर है तो ये कोर्ट को किसके तहत, कंपनीज रिहेबिलिटेशन एक्ट के तहत ये कंपनी अब क्या कहलाएगी, कंपनी डेटर कहलाएगी। और ये क्रेडिटर अगर तो क्वालिफाइंग क्रेडिटर है तो ये कोर्ट को एक खत लिखेगा कि भाई मैं एक रिहेबिलिटेशन प्लान लेकर आया हूं, मेरे हिसाब से ये best प्लान है, एक मेडिएटर अपॉइंट करें जो कि मुझे और कंपनी के दरमियान इसको ऊपर एक वो करवा सके, एक अलाइनमेंट करवा सके। क्या यहां तक बात समझ आती है? तो एक छोटी सी चीज अगर हम देखें, तीन ही तो चार ही तो वर्ड सामने है, क्रेडिटर, कंपनी, मेंबर्स और कोर्ट या कमीशन, और ये चार या पांच बंदे डिफरेंट कानून और डिफरेंट रेगुलेशन के तहत आपस में आ सकते हैं। क्या ये बात समझ आती है आप सबको? तो मैं अगेन आपसे ये कह रहा हूं कि हमने लॉ को पढ़ना किस तरीके से, आप अगर लॉ सारे पढ़ चुके हैं तो आपने कोशिश ये करनी है कि इस तरीके से चीजें हमारे पास थोड़ी सी ग्रिप में हो, हमें पता हो कि यार एक मसला है, अगर ये सेक्शन 279 है तो इसका पर्पस क्या है और इस पर्पस में क्या क्रेडिटर के पास कोई और ऑप्शन अवेलेबल हो सकता है और कौन कौन से ऑप्शन अवेलेबल हो सकते हैं। तो दोनों में फर्क क्या है, 279 में क्या फर्क है, कंपनीज रिहेबिलिटेशन एक्ट में क्या फर्क है, कॉर्पोरेट restructuring एक्ट में क्या फर्क है। क्या यहां तक बात समझ आती है आपके?
क्या यहां तक बात समझ आती है बच्चों? ये आप, मैं आपको अगेन ये बता रहा हूं, मैं ये सारी चीजें वर्कशॉप में अभी नहीं पढ़ा सकता, सही है। ये एक एक सेक्शन हमने एक एक क्लासेस में पढ़े डिटेल में केस स्टडीज के साथ। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि अभी जो आपने पढ़ाई करनी है प्यारे बच्चों, इस तरीके से अपने आप से बातें करनी है, इस तरीके से लॉ से आपने बातें करनी है कि यार सेक्शन 279 में और कंपनीज रिहेबिलिटेशन एक्ट में फर्क क्या है, दोनों में फर्क क्या है, सही है। यहाँ पे क्रेडिटर अगर एप्लीकेशन देगा तो क्रेडिटर जब कोर्ट में एप्लीकेशन देगा तो उसके पास कोई रिक्विजिट शेयर होल्डिंग नहीं होनी चाहिए। वो 200 रुपए का भी क्रेडिटर होगा, वो जाके एप्लीकेशन लिख सकता है, सही है। यहाँ पे एप्लीकेशन कोर्ट में जाने के लिए उसके पास कितना पैसा होना चाहिए, कितने क्रेडिटर होना चाहिए, 3/4 of the value of the asset. अगर कंपनी के एसेट 100 रुपए के और उसने 80 रुपए का लोन दिया हुआ या 80 रुपए का उसका अमाउंट ड्यू है, वो कोर्ट में खत लिख सकता है कि भाई आप मेडिएट करें, आप इन्वॉल्व हो, सही है। तो आपने कोशिश ये करनी है बच्चों, आपने कोशिश ये करनी है कि चीजों को, यार एक सेकंड, ये स्क्रीन से मैं ये पहले, अच्छा जी बच्चों ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपसे ये कह रहा था, मैं आपसे ये अर्ज कर रहा था बच्चों कि आप लोग पढ़ते हुए कोशिश ये करिएगा कि लॉ को सामने रखिएगा, लॉ को आपस में थोड़ा सा लिंक करने की कोशिश करिएगा कि मैंने 276, 277 और 278 ये आपसे जिक्र कर लिया, इसका तस्करा आपसे कर लिया, सही है। 279 अगर मैं देखूं तो कॉम्प्रोमाइज विद क्रेडिटर्स भी हो सकता है और मेंबर्स भी हो सकता है, ठीक है। इसका स्कोप क्या है हमारे पास, इसका स्कोप क्या है कि कॉम्प्रोमाइज और arrangement between the company and its creditor और मेंबर ट्रिगर कब करेगा, एप्लीकेशन बाय the above. इनमें से कोई एक बंदा भी कोर्ट को एप्लीकेशन लिख देगा तो ये ट्रिगर कर जाएगा, सेक्शन 279 ट्रिगर कर जाएगा, सही है। क्या एप्लीकेशन लिखने के लिए कोई रिक्विजिट होल्डिंग है? नो। अच्छा, इसमें अथॉरिटी किसके पास है? इसमें अथॉरिटी कमीशन के पास भी हो सकती है और कोर्ट के पास भी हो सकती है, सही है। अगर लार्ज साइज कंपनी है तो कोर्ट के पास आपने जमा कराना होगा, अगर एक स्मॉल साइज कंपनी है तो आप कमीशन के पास जाओगे। एक्शन क्या होगा? कमीशन restructuring को अप्रूव नहीं करेगा, या कमीशन सिर्फ इतना कहेगा commission will call a meeting, that's it, full stop. Commission कहेगा मैं एक मीटिंग कॉल करता हूं, क्रेडिटर बैठे वहां पे, मेंबर्स बैठे वहां पे, कंपनी बैठे और इसका सुलह करे, इसको मेडिएट करे, इसको रिजॉल्व करने की कोशिश करे, भाई कंपनी ने पैसा खाया हुआ है, अब क्या करना है, ये मैटर आप बैठ के डिस्कस करो, सही है। अच्छा, इस मीटिंग का जो नोटिस जाएगा वो किस सेक्शन के हिसाब से जाएगा? वो सेक्शन 281 के हिसाब से जाएगा कि जो भी ये स्कीम ऑफ अरेंजमेंट है, जो भी ये स्कीम ऑफ अरेंजमेंट है, इसके ऊपर एक प्रॉपर इसका इफेक्ट बताना है, मटेरियल इंटरेस्ट बताना है, ये सारी चीजें आपने नोटिस के साथ अटैच करनी है सेक्शन 281 के तहत, सही है। अच्छा, उसके बाद वोटिंग। अब ये वोटिंग जो है ना, ये थोड़ा सा मुश्किल एरिया है, इसके ऊपर भी सवाल करेंगे इंशाल्लाह। If a majority in number representing 3/4 in the value of the creditors or members present and voting either in person or by proxy, अगर वोटिंग इतने पे हो गई तो वो जो स्कीम ऑफ अरेंजमेंट था, जो सेक्शन 279 के तहत आप कमीशन या कोर्ट के पास जो डॉक्यूमेंट लेके गए थे कि भाई मुझे इसकी अप्रूवल चाहिए, और अगर क्रेडिटर ने इस तरीके से उसकी अप्रूवल दे दी तो इसका मतलब है वो सारे क्रेडिटर्स के ऊपर अब बाइंडिंग हो जाएगा प्यारे बच्चों, ठीक है। अच्छा, और इसकी कुछ कंडीशन बता दी गई है कि आपने एफिडेविट देना है, फाइनेंशियल पोजीशन बतानी है, ऑडिटर्स की रिपोर्ट होनी चाहिए, कोई इन्वेस्टिगेशन आपकी पेंडिंग नहीं होनी चाहिए। Who vote against still binding. क्या यहां तक बात समझ आती है? तो आपने कोशिश ये करनी कि जब आप एक टॉपिक पढ़ें तो उससे रिलेटेड सारे सेक्शंस को, उस ग्रिड को आप इस तरीके से समराइज वे में लिखने की कोशिश करें। Power of commission to enforce the compromise and arrangement, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन है जो सेक्शन 279 में कह रहा था मैं कि कमीशन सिर्फ मीटिंग कॉल करने का एक्शन लेगा, लेकिन अगर कमीशन चाहे तो कोई कॉम्प्रोमाइज और अरेंजमेंट है उसको एनफोर्स करने का राइट भी रखता है। अच्छा, सेक्शन 281 देख ले कि 279 से रिलेटेड बस नोटिस के साथ चीजें क्या जाएंगी। सेक्शन 282 अगर मैं देखता हूं तो पावर ऑफ कमीशन है टू फैसिलिटेट the reconstruction और amalgamation, सही है, लेकिन किस केस में reconstruction और amalgamation, तो सेक्शन 279 तो अप्लाई होगा ही होगा, सेक्शन 279 तो अप्लाई होगा ही होगा, लेकिन चूंकि आप reconstruction करने जा रहे हैं, आप amalgamation करने जा रहे हैं, the commission may order the creditors meeting। तो क्रेडिटर्स, भाई मैं मेरा और मेंबर्स के दरमियान का मामला है, नहीं आपका और मेंबर्स के दरमियान का मामला नहीं है। आप एक अच्छी कंपनी है, उसको क्रेडिटर ने लोन दिया था, सही है, आपकी फाइनेंशियल पोजीशन देखी थी, आपके कोवेनेंट्स देखे थे, आपका पास्ट एक्सपीरियंस देखा था। अब वो कंपनी लेट से स्टील मिल के साथ मर्ज होने जा रही है तो सारी राइट्स एंड ऑब्लिगेशन भी स्टील मिल के पास चली जाएंगी, तो स्टील मिल मेरा पैसा कैसे देगा? नहीं, क्रेडिटर की मीटिंग करना लाजमी है आपके लिए, सही है, आप क्रेडिटर की मीटिंग कॉल करने का राइट भी रख सकता है कमीशन। अगेन जब क्रेडिटर्स की मीटिंग कॉल की जाएगी, वोटिंग राइट कैसे निकलेंगे? वोटिंग राइट यही वाले निकलेंगे, ये स्पेसिफिकली 281 में नहीं लिखा हुआ, लेकिन सेक्शन 281 आपका 282 आपका स्टार्ट ही कैसे हो सकता है? In addition to the requirement of section 279। तो इसका मतलब है 279 की जितनी बातें हैं वो सारी की सारी यहां पे अप्लाई होंगी प्यारे बच्चों। ये ऑल्दो मेरा और कंपनी, मेरा और मेंबर्स के दरमियान का मामला है, मेरा और मेंबर्स के दरमियान का मामला है, लेकिन इसके बावजूद मुझे क्रेडिटर्स की अप्रूवल लेनी पड़ेगी और मुझे कमीशन चाहेगा तो वो कह सकता है कि जी क्रेडिटर्स की अप्रूवल। अच्छा, इसके बाद जो भी नोटिस वगैरह होंगे वो रजिस्ट्रार को देना है सेक्शन 283 के तहत। लेकिन अगर 248 284 के तहत अगर आप होली ओन्ड सब्सिडरी हैं, सही है, आप एक होल्डिंग कंपनी है और आपकी एक होली ओन्ड सब्सिडरी है, ये इसमें 100% होल्डिंग आपकी है, और अगर ये होल्डिंग कंपनी के साथ मर्ज होने जा रही है, इसमें क्रेडिटर की अप्रूवल वगैरह किसी भी चीज की जरूरत नहीं है, किसी भी चीज की जरूरत नहीं है। बोर्ड ने अप्रूव कर दिया, बोर्ड सेटिस्फाइड है, काम चल जाएगा, क्रेडिटर्स की मीटिंग कॉल करने की जरूरत नहीं है आपको। क्लियर हम सारे यहां तक बच्चों? बस फर्क इतना है, give the written notice of the proposed amalgamation to every secured creditor of the company। सिर्फ और सिर्फ क्रेडिटर को आपने नोटिस देना है। अगर आप amalgamation करने जा रहे हैं तो आपने यहाँ पे क्रेडिटर्स वगैरह की अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं है।
लेकिन इन सारे मामलात में कहीं पे भी अगर मुझे लगता है, कहीं पे भी मुझे लगता है कि यार कंपनी में अगर कोई फ्रॉड वगैरह हो रहा है, अगर फ्रॉड वगैरह हो रहा है या कोई अनलॉफुल चीज हो रही है या कोई ऐसी चीज हो रही है जो कि प्रेजुडाइज है पब्लिक इंटरेस्ट के केस में, तो मेंबर और क्रेडिटर दोनों के पास ये राइट है कि वो कोर्ट में कंप्लेन कर सकते हैं और अगर कोर्ट चाहे तो कोई ऑर्डर पास कर सकता है। सही है, ये तो मेंबर्स और क्रेडिटर्स के पास राइट है। अच्छा फरासत, ये मेजोरिटी ऑफ मेंबर्स कितने को रिप्रेजेंट करेगा? जब हम सवाल कर रहे होंगे तो उसको देख लें। ऑब्वियसली ये मतलब क्लासेस में तो कोई 15-20 घंटे लगे थे इन सेक्शंस को पढ़ने में। अभी मैं सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूं ताकि थोड़ा सा हम रिकॉल कर सके सेक्शंस को और आपके पास एक टेक्निक मौजूद हो जाए कि यार आपने इन चीजों को पढ़ना किस तरीके से, ठीक है। कौन सी चीज देखें, ये हेडिंग बड़ी जरूरी है, ये हेडिंग लॉ में नहीं दी हुई है, ये हेडिंग्स आपने खुद बनानी होती है, सही है। मतलब जो मेरी क्लास के हैंडआउट्स यूज कर रहे हैं उसमें तो उसके पास ऑब्वियसली होंगी कि इसका स्कोप क्या है। सेक्शन का स्कोप अगर आपको नहीं पता होगा तो बड़ा मसला होगा। ये ट्रिगर कब करेगा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। रिक्विजिट होल्डिंग क्या चाहिए नहीं चाहिए, रिक्विजिट होल्डिंग चाहिए नहीं चाहिए, तो ये कोर्ट वाले मामलात अगर हम देखें, कोर्ट वाले मामलात देखें तो यहां पर रिक्विजिट होल्डिंग चाहिए, बाकी इन तीनों मामलात में आपको रिक्विजिट होल्डिंग चाहिए की जरूरत नहीं है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपको पता होना चाहिए। अथॉरिटी किसके पास है, कमीशन के पास है, रजिस्ट्रार के पास है कि कोर्ट के पास है? कोर्ट या कमीशन क्या क्या एक्शन ले सकते हैं? जब जाहिर सी बात आप कमीशन के पास जाएंगे, कोर्ट के पास जाएंगे, तो कोर्ट क्या एक्शन ले सकता है? कोर्ट अगर मीटिंग कॉल करने का कहेगा तो मीटिंग के नोटिस से रिलेटेड क्या रिक्वायरमेंट होगी वो सारी आपने लिखनी होगी। अगली चीज section 291 management by the administrator, वही जो हमने पढ़ा था थोड़ा सा overview. Creditors 60% of the paid up capital, अगर क्रेडिटर्स के पास 60% of the paid up capital due है, अगर क्रेडिटर्स के पास 60% of the paid up capital प्यारे बच्चों ड्यू है, एक सेकंड यार ये काम नहीं कर रहा, सही है, तो वो और किस ग्राउंड्स में, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस और फ्रॉड के ग्राउंड्स में वो कोर्ट को या कमीशन को ये लिख सकता है कि आप एक एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट कर दें, ये कंपनी तो सही नहीं चला रहे, ये लोग तो कंपनी नहीं सही चला रहे, आप एक एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट कर दें। तो सेक्शन 291 किसके ऊपर अप्लाई होगा? क्रेडिटर्स के ऊपर अप्लाई होगा, मेंबर्स के ऊपर अप्लाई नहीं होगा। सही है कि मेंबर्स के पास तो वैसे ही राइट है वो डायरेक्टर को चेंज कर सकता है, मेंबर्स के पास तो वैसे ही राइट है कि वो डायरेक्टर्स को रिमूव कर सकता है। तो यहाँ पे मेंबर्स के ऊपर नहीं है, यहाँ पे किसके ऊपर है प्यारे बच्चों? क्रेडिटर के ऊपर है कि भाई ये लोग सही कंपनी नहीं चला रहे, आप क्या कहते हैं एक एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट करें जो कि इस कंपनी को चलाए। उसके बाद कॉर्पोरेट restructuring कंपनी किसके ऊपर अप्लाई होगा? जब आप क्रेडिटर कौन है, जब आप कौन से क्रेडिटर है जल्दी बता दें, क्या आपने ऑयल बेचा है, क्या आपने कोई गुड्स बेचे, क्या आप ऐसे क्रेडिटर हैं, आप कौन से क्रेडिटर हैं?
आप एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, तो अगर आप फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है तो सेक्शन 279 से लेके 286 तक जो जो राइट्स आपके पास है या 291 तक जो जो राइट्स है वो भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। और एक और काम आप ये कर सकते हैं कि आप ये नॉन परफॉर्मिंग एसेट एक कॉर्पोरेट restructuring कंपनी को भी ट्रांसफर कर सकते हैं। क्या यहां तक बात समझ आती है? तो ये जो मामला है कि जो आपने ट्रांसफर करना है कॉर्पोरेट restructuring कंपनी को, तो इसके ऊपर एक्ट है और ये कंपनी बनेगी कैसे, इसके ऊपर रेगुलेशन है। लेकिन अगर आपने मेरी बात सुनिएगा बच्चों, थोड़ा सा समझिएगा, सेक्शंस को सामने रखिएगा। अगर सेक्शन 279 के तहत आप एक क्रेडिटर हैं, आप एक क्रेडिटर हैं और आपने एक एप्लीकेशन जमा कराई कोर्ट को, सही है कि मीटिंग कॉल करें और मीटिंग कॉल हुई और उसमें मामला नहीं पाए जा रहे, सही है, कंपनी और क्रेडिटर्स आपस में एक जगह नहीं बैठ पा रहे, restructuring नहीं हो पा रही, कभी कोई क्रेडिटर कुछ कह रहा है, कभी कोई क्रेडिटर कुछ कह रहा है और ये मामला नहीं हो पा रहे, तो फिर यहां पे आपको एक और राइट भी दिया हुआ है। किस चीज का राइट दिया हुआ है? कॉर्पोरेट रिहेबिलिटेशन का, कि अगर तो आप क्वालिफाइंग क्रेडिटर है और आपके पास 2/3 of the value of the asset है, तो फिर आप कोर्ट को अप्लाई कर सकते हैं कि जी मुदाखलत करें, सही है, न्यूट्रल ना रहे आप मुदाखलत करें, आप mediation दें। क्या यहां तक बात समझ आती है बच्चों? तो कोशिश ये करनी है कि एक बार लॉ को पढ़ चुके हैं, दूसरी बार जब आप पढ़ेंगे तो आपको ज़हन में दो सवाल आएंगे, उन दो सवाल को लाजमी रिजॉल्व करना है। हर लॉ का आपको स्कोप लाजमी पता होना चाहिए। हर लॉ का स्कोप पेपर में बैठ के आपने नहीं देखना कि इसमें कॉर्पोरेट restructuring कंपनी अप्लाई होगा कि नहीं होगा, पेपर में आपने नहीं देखना कि कॉर्पोरेट रिहेबिलिटेशन एक्ट अप्लाई होगा कि नहीं होगा। ये सारे काम पेपर से पहले तो रीडिंग इस तरीके से करनी है कि हर लॉ का आपको स्कोप पता होना चाहिए कि यार ये स्कोप है मेरा, सही है, ये इसके ऊपर ये सारी रिक्वायरमेंट अप्लाई होती है। अगर आपको लॉ का स्कोप ही नहीं पता होगा और एक चीज, और इस लॉ में, इस सेक्शन में और इस एक्ट में और इस रेगुलेशन में और इस रूल्स में और फला एक्ट में क्यों एक चीज बार बार लिखी गई, उनमें फर्क क्या है, अगर आपको फर्क ही नहीं पता होगा प्यारे बच्चों, पेपर पास करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। क्या यहां तक बात समझ आ रही है? मैं मुदस्सिर, अगर उससे क्रेडिटर इंपैक्ट हो रहा है, अगर उससे क्रेडिटर इंपैक्ट हो रहा है तो लाजमी लाजमी अप्रूवल चाहिए होगी।
तो अगर आप देखें तो इस तरीके से ये वन पेजर आपको पता होना चाहिए कि यार कौन सी चीज कब अप्लाई होगी। कहने को तो ये चार लोग ही हैं, लेकिन चार लोग के ऊपर कोई दो एक्ट अप्लाई हो रहे हैं, दो एक रेगुलेशन अप्लाई हो रही है, एक रूल्स अप्लाई हो रहे हैं और कंपनी एक्ट के 12 से 15 सेक्शंस अप्लाई हो रहे हैं। क्या यहां तक कुछ बात समझ आती है बच्चों? काशिफ अभी सवाल कर लेंगे उसका, काशिफ अभी सवाल कर लेंगे उसका मेरा बच्चा, ठीक है, इसी से बिल्कुल बेफिक्र है। चलें जी स्टार्ट करें, कुछ सवाल और ड्राफ्टिंग देख लें बच्चों। 2 मिनट क्यों भाई, टाइम नहीं है। अच्छा एक चीज मैं वापस से रिपीट कर दूं, मंडे ट्यूसडे इंशाल्लाह क्या होगा, मंडे ट्यूसडे से इंशाल्लाह कोई भी एक एरिया, let's say shares वाला एरिया, तो बहुत ही बड़ा एरिया है, सही है, तो कोशिश करेंगे जिस तरह अभी एक डायग्राम बनाई है तो शेयर्स की भी एक ऐसी डायग्राम बना लेंगे जिससे पता चल जाए कि अगर ये मसला होगा तो यहां जाके देखना है। क्लियर है सारे यहाँ पे? फिर फेरा की तरफ आ जाएंगे, फिर एनबीएफसी की तरफ आ जाएंगे, फिर बैंकिंग ऑर्डिनेंस की तरफ आ जाएंगे। बच्चों स्टार्ट करें, चलें जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। Headset Resort Limited, a public unlisted company established in 2019, operates various resort hotel in the northern region of Pakistan. At the time of commencement of the business, the entire operation was financed in the debt equity ratio of 60-40. In August 2022, HRL had to stop its operation as majority of HRL resort were completely, और ये विंटर 22 का क्वेश्चन नंबर 2 है, लास्ट अटेम्प्ट का क्वेश्चन नंबर 2 है प्यारे बच्चों, सही है। As a majority of the company resort were completely destroyed due to a massive landslide caused by the flood. Consequently, HRL failed to pay monthly installment of loans obtained from the financial institutions. Following information were extracted from the HRL record as on 31 October 2022 and sent to all the creditors. मेरे पास एसेट्स 2400 के हैं, मेरे पास जो लोन की अमाउंट है, लायबिलिटीज जो है वो मेरे पास 3.9 बिलियन की है, 2.4 बिलियन मेरे पास एसेट है, 3.9 बिलियन लायबिलिटी है। Considering the situation, one of the above creditors SIL, ये जो कि 900 मिलियन का लोन देकर बैठा हुआ है, अप्रोच the HRL। HRL कौन है? कंपनी है। क्रेडिटर ने कंपनी को अप्रोच किया with a proposal to restructure the loan terms which would enable the company to restart its operation. SIL has extensive experience in reviving various companies and is confident that its proposal will improve the company's financial position. The company disagreed to some of the proposal terms which the creditor या bank या financial institution deemed necessary for HRL's long-term sustainability. Subsequently, इसका मतलब है कंपनी और SIL के दरमियान मामलात नहीं पाए गए, तय नहीं पाए गए, सही है। कंपनी और SIL के दरमियान मामलात तय नहीं पाए गए। Subsequently, SIL met with the representative of CBL, PBL, FBL and GFL, सही है, चारों चारों क्रेडिटर के साथ मिला to discuss its proposal and suggested to appoint a mediator to resolve the matter with HRL. FBL agreed to the proposal. However, PBL and GFL refused to agree as they intend to recover the outstanding amount by selling the pledged securities. CBL agreed to the proposal with the condition that the CBL's representative Zain Ali should be appointed as the mediator. तो वो proposal लेके क्या क्या है? Proposal लेके गया है वो and suggest to appoint a mediator to resolve the matter with the HRL. ठीक है, ये एक proposal लेके गया। अच्छा, अंडर the 11 number का सवाल आया है, 11 नंबर का सवाल आया है। Under the applicable corporate laws, advise the course of action available to SIL in respect of its proposal. Also state the company's responsibility in this regard. Also state the SIL responsibility in this regard. तो SIL के पास क्या क्या कोर्स ऑफ एक्शन अवेलेबल है और SIL उसके अगेंस्ट, SIL के इसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है। Discuss whether Zain Ali can be appointed as the mediator. Also explain how the remuneration of the mediator would be determined in the above scenario. बच्चों अभी एक सवाल है और सवाल अगर आप देखें तो वो सवाल यही है, मेडिएटर। सवाल किसके अराउंड इवॉल्व हो रहा है कि यार एक मेडिएटर को अपॉइंट करते हैं जो कि ये मैटर HRL के साथ रिजॉल्व कर रहा है, सही है। मैं एक HRL के ऊपर restructuring लेके गया हूं, वो उससे नहीं मान रहा, तो एक मेडिएटर अपॉइंट करते हैं और वो मेडिएटर जो है वो उसको रिजॉल्व कर रहा है। क्या यहां तक बात समझ आती है? ये सवाल अगर आप लोगों ने देखना है एक बार तो खुद से भी देख सकता है। स्टार्ट करें भाई।
सवाल देख लिया है, सवाल क्लियर है, लास्ट अटेम्प्ट का सवाल है, सही है। अच्छा देखें, सेक्शन 277 याद आ रहा है? हाँ जी, सेक्शन 277 याद आ रहा है? याद आ रहा है? वर्ड कौन सा यूज हो रहा था mediation का? A company, its management और इट्स मेंबर्स और क्रेडिटर्स, तो क्रेडिटर कौन हो गया? SIL हो गया। May by written consent directly refer a dispute, claim or controversy arising between them or between the members or directors for resolution to any individual enlisted on the mediation and conciliation panel maintained by the commission before taking recourse to the formal dispute resolution. सही है, लेकिन मसला क्या है? मसला ये कि वो आपसे कह रहा है कि आपने कंपनीज एक्ट को क्या करना है प्यारे बच्चों, कंपनीज एक्ट को क्या करना है बच्चों, जल्दी छेती छेती। तो अगर वो कह रहा है कंपनीज एक्ट को अगर आपने इग्नोर करना है, कंपनीज एक्ट को आपने इग्नोर करना है, तो इस मामला के ऊपर आप सेक्शन 277 से आंसर नहीं लिखेंगे, सही है? सेक्शन 277 से आंसर नहीं लिखेंगे। अच्छा थोड़ा सा और आगे चलते हैं, थोड़ा सा और आगे चलते हैं। सेक्शन 279, हाँ जी सेक्शन 279 क्यों क्यों भाई? अच्छा अगर ये नहीं लिखा हुआ होता, अगर ये लाइन हटा दूं, अगर ये लाइन हटा दूं तब भी नहीं होता। अब सवाल में नहीं लिखा हुआ इग्नोर the companies act, अब लिखता फिर सेक्शन 279 एप्लीकेबल होता। लॉ को इस तरह पढ़ना है आपने, फिर सेक्शन 279 सर फिर भी सेक्शन 279 एप्लीकेबल नहीं होता, फिर भी सेक्शन 279 एप्लीकेबल नहीं होता। क्यों नहीं होता भाई?
सवाल बड़ा क्लियर है, सवाल बड़ा क्लियर है। In respect of its proposal, and what is the proposal? The proposal is to appoint mediator. क्या यहां तक बात समझ आ रही है? वो ये कह ही नहीं, वो कह रहा है इसका तो मसला ही नहीं है। तो सेक्शन 279 भी, because although section 279 deals with the restructuring but it does not deal with the mediator. In the question it is specifically mentioned that the creditor suggests to appoint a mediator. जो सवाल के स्टार्ट में आपने, जो सेशन के स्टार्ट में आपने कहा था, जो सेशन के स्टार्ट में आपने कहा था, क्या कहा था कि सर पता नहीं चलता कौन सा लिखना है, तो बच्चा पेपर में ये सेक्शन लिख के आ जाता है कि क्रेडिटर के साथ कोई reconstruction हो रही है, restructuring हो रही है। You have to be very careful कि सवाल पूछ क्या रहा है, वो रिक्वायरमेंट क्या है, और वो सवाल में icap भी हरकत करता है with respect to its proposal. And what is the proposal? Subsequently, the company met with the other creditors to discuss the proposal and suggested to appoint a mediator. तो सेक्शन 279, सुनिएगा मेरी बात को, सुनिएगा मेरी बात को, ये जो मैं आपसे बार बार कह रहा हूं कि आपने थोड़ी समरी अपने सामने रखनी है। सेक्शन 279 का अगर आप स्कोप देखें तो सेक्शन 279 के स्कोप में, सेक्शन 279 के स्कोप में mediation नहीं है। सेक्शन 276 mediation का है, 277 mediation का है, 288 arbitration का है, 279 mediation का नहीं है सेक्शन, उस सेक्शन का स्कोप ही नहीं है वो। बाकी चीजें तो बाद में आए कि हमें पता है कि नहीं पता, इंटरप्रिटेशन कैसी है, ये चीज कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये चीज क्यों कैलकुलेट करनी पड़ती है, तो सेकेंडरी है। The primary thing is do you know the scope of the law. अगर लॉ का स्कोप ही आपको नहीं पता कि अप्लाई कब होगा, किस डायरेक्शन में होगा, किस सीक्वेंस में होगा, किस स्ट्रक्चर में होगा, किस सिनेरियो में होगा, वहां प्यारे बच्चों पेपर को पास करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, सही है। और 15 आंसर 15 सेक्शन अगर पेपर में आपके जहन में आ गए तो फिर लिखेंगे क्या 11 नंबर के सवाल में यार। क्लियर है भाई? ये बात समझ आती है बच्चों? क्या कॉर्पोरेट रिहेबिलिटेशन एक्ट अप्लाई हो सकता है? क्या कॉर्पोरेट रिहेबिलिटेशन एक्ट अप्लाई हो सकता है? Yes, corporate rehabilitation act apply हो सकता है। कैसे? A debtor shall be a company incorporated or registered under the ordinance or previous company's legislation shall not include a company which has debt of less than 100 million rupees. तो क्या ये कंपनी जो है तो पब्लिक अनलिस्टेड कंपनी है, तो यस ये कंपनीज एक्ट 2017 के हिसाब से बनी हुई है। और इसका अगर आप डेट भी देखें, इसका अगर आप डेट देखें तो क्या डेट 100 मिलियन से कम है? नहीं, 100 मिलियन से कम तो नहीं है। तो इसका मतलब है भाई मुबारक हो, मुबारक हो, आपके ऊपर कॉर्पोरेट रिहेबिलिटेशन एक्ट अप्लाई हो गया कंपनी के पर्सपेक्टिव से, सही है। लेकिन मसला यह है कि कॉर्पोरेट रिहेबिलिटेशन एक्ट में एक तरफ तो डेटर हो गया, दूसरी तरफ कौन होना चाहिए भाई? दूसरी तरफ कौन होना चाहिए?
तो क्रेडिटर कौन सा होगा? Qualifying means one or more creditors holding unpaid and overdue claim for an aggregate amount of not less than 2/3 of the value of the asset of the debtor as per its latest balance sheet. 2/3 of the value of the asset. क्या सवाल में आपको एसेट्स दिए हुए हैं? या सवाल में आपको एसेट्स दिए हुए हैं? क्या सवाल में सारी लायबिलिटीज दी हुई हैं? हाँ, सारी लायबिलिटीज दी हुई हैं। तो SIL and FBL are the creditors of a company and represent, देखें ड्राफ्ट कैसे करना है पेपर में, and represent rupees 1650 million which is equal to 68.75%। तो इसका मतलब है ये मेरे पास ये दोनों क्रेडिटर्स कौन से हो गए प्यारे बच्चों, ये दोनों क्रेडिटर्स कौन से हो गए? ये क्वालिफाइंग क्रेडिटर हो गए। सर आपने SIL और FBL को क्यों ऐड किया? आपने SIL और FBL को क्यों ऐड किया? यहां से आंसर मिल जाएगा, जल्दी से बता दें। आपने SIL और FBL को क्यों ऐड किया? मैंने SIL को ऐड किया 900 मिलियन और मैंने FBL को ऐड किया 750 मिलियन। लेकिन एक और बंदा भी एग्री था, CBL भी तो एग्री था। नहीं, बाकी CBL agree to the proposal with the condition, लेकिन इसने लगाई क्या थी? इसने कंडीशन लगा दी। अगर मैं इसको ऐड कर भी लूं, अगर मैं इसको ऐड कर भी लूं तो क्या मेरे आंसर में कोई फर्क पड़ेगा? अच्छा, एक और रीजन है मैंने इसको अपने आंसर में नहीं लिखा, एक और रीजन है मैंने अपने आंसर में नहीं लिखा, मैं थोड़ी देर में आपसे डिस्कस करता हूँ, सही है। एक और रीजन है मैंने इसको अपने आंसर में नहीं लिखा। बच्चों ये समझ आता है? तो आपने देखें, आपने पेपर में लिखना कैसे कि कॉर्पोरेट रिहेबिलिटेशन एक्ट, डेटर और क्रेडिटर ये दोनों कोर्ट के पास जा सकते हैं कि जी मुदाखलत करें, और एक रिहेबिलिटेशन प्लान बनाया हुआ है, एक रिहेबिलिटेशन प्लान बना हुआ है, इसको काइंडली हमारे दरमियान इत्तेफाक करवाएं, आप मुदाखलत करें। तो डेटर भी जा सकता है और क्रेडिटर भी जा सकता है। और क्रेडिटर अगर कोर्ट के पास जिस डेटर के लिए जाएगा उस डेटर की खासियत ये होनी चाहिए, और क्रेडिटर जो जाएगा उसके लिए ऐसा नहीं है कि 200 रुपए का बिल आउटस्टैंडिंग और क्रेडिटर चला गया कोर्ट में कि जी मुदाखलत करें, नहीं। क्या यहां तक बात समझ आती है? तो लॉ ये है, आपने इस तरीके से उसको लिखना है प्यारे बच्चों। क्लियर हम सारे यहाँ पे? फिर क्या होगा? फिर qualifying petition the court for an order of mediation against a debtor, फिर प्लान ऑफ रिहेबिलिटेशन जमा कराएगा, उससे रिलेटेड कुछ चीजें होंगी वो सारी आपने बतानी पड़ेंगी, और फिर mediation से रिलेटेड कुछ होगा, ठीक है। अच्छा, एक और चीज मुझे बताइएगा, एक और चीज मुझे बताइएगा, सेक्शन 291 एप्लीकेबल क्यों नहीं हुआ? बच्चों मेरी बात सुनिएगा, सेक्शन 291 एप्लीकेबल क्यों नहीं हुआ? दो रीजन है। एक, वो कह रहा है ignore the provision of Companies Act, but अगर नहीं लिखा होता, अगर ये लाइन नहीं लिखी होती तो क्या तब भी, because sir देखें, अगर आप सेक्शन 291 को देखेंगे तो सेक्शन 291 में जो कंडीशन दी हुई है वो फ्रॉड की दी हुई है, वो फ्रॉड की दी हुई है और वो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस की दी हुई है। करंट लायबिलिटी एक्सीड कर रही है, एक्यूमुलेटेड लॉसेज है, मेंबर्स को डिविडेंड नहीं दिया गया, क्रेडिटर्स को पे नहीं किया, वो सारी कंडीशन लिखी है। क्या सवाल में कुछ मेंशन है आपको? अच्छा एक और चीज बताएं, corporate restructuring companies act apply क्यों नहीं हुआ? और तैमूर asif जबरदस्त, पेड अप कैपिटल ही नहीं है सवाल में, बेहतरीन मेरा बच्चा। कॉर्पोरेट restructuring कंपनीज एक्ट क्यों अप्लाई नहीं हुआ? Because corporate restructuring act apply होता है किसके ऊपर? नहीं फाइनेंस, तो यार ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ही तो है भाई। और भाई कंपनी का फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होना जरूरी थोड़ी है, जिसकी बुक्स में ये एसेट आ रहा है उसका फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होना जरूरी है। अगर आप मेरी फीस नहीं दे रहे तो मैं क्या कहता है, इस आपकी फीस को जो मेरा रिसीवेबल आ रहा होगा इसको मैं क्या आगे भेज सकता हूं? कॉर्पोरेट रजिस्ट्रेशन कंपनीज एक्ट के तहत किसी कॉर्पोरेट रजिस्ट्रेशन कंपनी को ट्रांसफर कर सकता हूं? नहीं, मेरा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होना जरूरी है। तो ये भी एप्लीकेबल नहीं होगा, ये भी एप्लीकेबल नहीं होगा। क्यों एप्लीकेबल नहीं होगा? मैं हूं तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ही, लेकिन यहां पे सवाल ये नहीं है कि मुझे करना क्या है इस पैसों का, सवाल ये कि mediator corporate restructuring companies act mediation से डील नहीं करता, उसका स्कोप ही नहीं है ये, उसका स्कोप ही नहीं है। एक बैंक है, उसने हैस्कॉल को लोन दिया हुआ है, हैस्कॉल पैसा नहीं देता, तो बैंक की बुक्स में वो नॉन परफॉर्मिंग एसेट है, बैंकिंग ऑर्डिनेंस में पढ़ा हमने, वो नॉन परफॉर्मिंग एसेट ट्रांसफर हो जाएगा एक कॉर्पोरेट restructuring कंपनी को, जो कि corporate restructuring company corporate restructuring act के तहत बनी होगी, उसको ट्रांसफर हो जाएगा और वो और हैस्कॉल जाना है। मैं अपना asset non performing asset transfer कर चुका हूं। क्या ये रेलिवेंट है? ये रेलिवेंट नहीं है। क्यों रेलिवेंट नहीं है? पहली चीज कंपनीज एक्ट को उसने इग्नोर करने का कहा है, दूसरी चीज वो कह रहा है mediation, यहां पे mediation थोड़ी होगी। बच्चों बात समझ आ रही है यहाँ पे? बच्चों कुछ क्लैरिटी आ रही है? इस तरीके से अगर आप इंशाल्लाह पढ़ेंगे, इस तरीके से चीजों को देखेंगे आप, तो ये समरी का होना बड़ा जरूरी है। लॉ पूरा पढ़ना है और लॉ पढ़ने के बाद आपने देखना है कि यार इसमें से कौन कौन से सेक्शन ट्रिगर कर सकते हैं और उनमें से कौन कौन सा अप्लाई हो सकता है, कौन कौन सा अप्लाई नहीं हो सकता। तो corporate rehabilitation apply, corporate restructuring apply नहीं होगा, कॉर्पोरेट रिहेबिलिटेशन अप्लाई हो सकता है। तो क्वालिफाइंग क्रेडिटर को डिफाइन करना पड़ेगा, डेटर को डिफाइन करना पड़ेगा, जो प्रोसेस है वो डिफाइन करना पड़ेगा। सर सेक्शन 286 अप्लाई नहीं होगा, 286 अप्लाई नहीं होगा। क्यों? 286 का जो सेक्शन है, ऑल्दो वो कोर्ट को कह रहे हैं कि मेडिएट करे, कोई ऑर्डर पास करे, बट कोई फ्रॉड नहीं हुआ है, कोई अनलॉफुल चीज नहीं है, कोई फ्रॉड नहीं हुआ है, कोई अनलॉफुल चीज नहीं है। सर सेक्शन 279 अप्लाई नहीं होगा because 279 में mediation का कॉन्सेप्ट नहीं है। 279 में यह है कि भाई ये एक सैंक्शन है, ये एक प्रपोजल है, मीटिंग कॉल करते हैं और मीटिंग कॉल करके देखते हैं कि जी अप्रूवल मिलती है कि नहीं मिलती। तो सेक्शन 279 भी अगर आप देखें, कमीशन सिर्फ और सिर्फ बैठ के एक सीटी बजाएगा कि मीटिंग कॉल करी जाए और आपस में मामला तय पाड़ लो, कोई third party as a mediator involve नहीं होगी। क्या यहां तक बात समझ आती है मेरे बच्चों? तो अगर आप देखें इस पूरी डायग्राम में सेक्शन 276 अप्लाई नहीं होगा, 277 अप्लाई नहीं होगा, 278 अप्लाई नहीं होगा, सही है। सेक्शन 279 अप्लाई नहीं हो रहा होगा, ऐसा ही है भाई। reconstruction amalgamation तो हो ही नहीं रही है भाई, तो ये भी अप्लाई नहीं होगा, सही है, ये भी अप्लाई नहीं होगा। अच्छा, क्या कोर्ट को कोई एप्लीकेशन लिखी गई है, कोई फ्रॉड वगैरह हो रहा है, कोई फ्रॉड वगैरह, कोई फाइनेंशियल और परफॉर्मेंस फ्रॉड का मसला है? नहीं, तो आपके पास ये वाला सेक्शन भी अप्लाई नहीं होगा, सेक्शन 286 भी अप्लाई नहीं होगा। तो भाई फिर अप्लाई क्या होगा, फिर अप्लाई क्या होगा सर? ये अप्लाई होगा ना, क्वालिफाइंग क्रेडिटर है, 2/3 ऑफ the asset है, कोर्ट के पास जाएगा, रिहेबिलिटेशन प्लान बनाया हुआ है ताकि mediation करवा सके। प्यारे बच्चों, क्या कॉर्पोरेट restructuring कंपनी अप्लाई होगी? नहीं। क्यों? मैं तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हूं, लेकिन बात ये नहीं कर रहा कि इस नॉन परफॉर्मिंग एसेट का क्या किया जाए, बात ये कर रहा है कि क्रेडिटर के साथ जो प्रपोजल मेरा है उसके ऊपर mediation करवाई जाए। बच्चों समझ आ रही है बात? चलिए बच्चों आ जाए, एक और जबरदस्त सवाल, कौन सी अटेम्प्ट का है? समर 2022। तो विंटर 2022 किया, अब समर 2022 पे आ जाता है। Golden Oak Limited is a public unlisted company engaged in the business of manufacturing and export of textile products. An extract from the GTL audited statement of financial position as on 31 December 2021 is as follows. मेरे पास शेयर कैपिटल इतना है, ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल इतना है, पेड अप शेयर कैपिटल इतना है, और ये लोन लिया हुआ है मैंने, किससे लोन लिया हुआ है? नोट 1 नोट 2 पढ़ लेते हैं। The long term loan facility was obtained in July 2019 from MBL bank financial institution.
The loan was to be repaid in 10 equal semi-annual installment. The short-term running finance was obtained in February 2021 from MBL. In July 2021, GTL for the first time defaulted in making payment of its long-term loan installment and markup on short-term running finance. Thereafter, GTL has not made any payment to the MBL. सही है, ये मेरे पास फाइनेंशियल स्टेटमेंट बने हुए 31 दिसंबर 2021 के। ये लॉन्ग टर्म लोन मैंने लिया था जुलाई 2019 में और रीपेड करना 10 इक्वल सेमी इंस्टॉलमेंट में। अच्छा, observation highlighted in the auditor's report of GTL for the year ended. The auditor highlighted in its audit report that the various fake sale invoice and falsified transactions were recorded in previous year, due to which the opening balances of the receivable, inventories and payables were materially misstated. Consequently, unappropriate profit of rupees 2000 million reported up to 31 December has been restated to a accumulated loss of rupees 4500 million. Under the provision of the Companies Act. हाँ जी, पिछले विंटर 22 में कहता है ignore the provision of the Companies Act. उसके पिछले सवाल में कहता है under the provision of the Companies Act identify any 5 actions which the MBL may take against the company and its officer. Identify any 5 actions which the company may take against the company and its officers. तो इसको सवाल को गौर से देखना, थोड़ा सा एक बार पढ़ना है आपने तो पढ़ लें इसको। चलें जी, सबसे पहली चीज, ये है एक बैंक, ये है एक बैंक, और आंसर कह रहा है बैंकिंग ऑर्डिनेंस नहीं बताएं बल्कि कंपनीज एक्ट 2017 के हिसाब से बताएं। तो सबसे पहले तो आपको यह बताना पड़ेगा कि बैंक का जो रेगुलेटर होता है वो होता कौन है? State Bank of Pakistan. Companies Act किसके दायरे में आता है? SECP के दायरे में आता है। तो एक बैंक जिसका regulator State Bank of Pakistan है वो किस तरीके से कंपनीज एक्ट के प्रोविजन की हेल्प ले सकता है? तो सबसे पहली चीज मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहली चीज, application of act to companies governed by the special enactments. The provision of this act shall apply to banking companies. The provision of this act, सही है, the provision of this shall apply to the banking companies except in so far as the said provision are inconsistent with the provision of the Banking Companies Ordinance 1962. MBL being a banking company may apply the provision of the Companies Act 2017। क्या यहां तक बात समझ आती है? सबसे पहले तो इस बैंक को आपने कंपनीज एक्ट के स्कोप में लेके आना होगा बच्चों। क्लियर हो गया?
अच्छा, अगली चीज देखें, section 277 resolution of dispute through mediation। भाई मेरे पास पहला तरीकेकार क्या मौजूद है, मैं mediation के थ्रू, company, its management or its member or creditor may by written consent directly refer a dispute, claim or controversy arising between them or between the members to any individual enlisted on the mediation and conciliation panel। जो पहला सेक्शन 277 पढ़ा, तो पहला चीज तो आप ये कर सकते हो कि जी MBL may by written consent directly refer a claim regarding non payment of the principal and markup to mediation and conciliation panel maintained by the commission। Law में ये लिखा हुआ है, आपने इस तरीके से लिखना है बच्चों। यहां तक बात समझ आती है? तो पहला तो सबसे आसान चीज सेक्शन 277। दूसरी उससे भी आसान चीज, power of companies to refer matter to the arbitration। सही है, अगर MBL ने लोन प्रोवाइड करते हुए arbitration क्लॉज इंसर्ट किया हुआ था तो वो arbitration के पास भी जा सकता है। क्लियर है हम सारे यहाँ पे? तो सेक्शन 277 पिछले सवाल में अप्लाई नहीं हो रहा था, सेक्शन 278 पिछले सवाल में अप्लाई नहीं हो रहा था, अब इस सवाल में mediation arbitration के लिए सेक्शन 277 और 278 अप्लाई होगा। डन हो गया बच्चों? सबसे इंपॉर्टेंट चीज, prevention of operation and mismanagement, section 286, application to the court। मैं क्या काम कर सकता हूं? मैं कोर्ट को एप्लीकेशन भी लिख सकता हूं। क्यों कोर्ट को एप्लीकेशन लिख सकता हूं? सर हमने तो पढ़ा था कि इसको तो आप तब लिखोगे जब कोई फ्रॉडुलेंट वगैरह चीजें हो रही होंगी। हाँ जी, हो रही है, इतनी बड़ी रिपोर्ट में लिख दी, इतनी बड़ी रिपोर्ट में लिख दी, फेक सेल इनवॉइसेस वगैरह बनी हुई है, पिछले साल एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट था, अब लॉसेस में कन्वर्ट हो गए, तो मतलब धोखा दिया जा रहा था, धोखा दिया जा रहा था। तो आपने सिर्फ और सिर्फ बता दिया कि MBL interest जो है वो 10% of the paid up capital है, देयरफॉर MBL जो बैंक है may complain to the court that the affairs of the company are being in an unlawful or fraudulent manner। तो आप क्या कर सकते हो, आप क्या एक्शन ले सकते हो? आप कंपनी के खिलाफ ये भी एक्शन ले सकते हो कि आप कोर्ट में कंप्लेन फाइल कर सकते हो। और आप एक और का, चूंकि फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है, चूंकि फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है, चूंकि फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज है, तो अब आप एक और चीज का सहारा ले सकते हो। किस चीज का सहारा ले सकते हो? मैनेजमेंट बाय सेक्शन 291 भी अप्लाई हो जाएगा, मैनेजमेंट बाय, जल्दी छेती छेती। लेकिन यहाँ पे जरूरी क्या है प्यारे बच्चों, जरूरी क्या है, जरूरी क्या है? मैं एडमिनिस्ट्रेटर तब अपॉइंट कर सकता हूं, ये सेक्शन 291 में सारी चीजें लिखी हुई हैं, ये सेक्शन 291 में सारी चीजें बयान है और इससे रिलेटेड आपको सवाल में चीजें दी हुई हैं। लॉ इतना बड़ा है, खुदा का वास्ता इस पूरे लॉ को छाप के नहीं आना है आपने, इस पूरे लॉ को आपने छाप के नहीं आना है। मैंने अपने आंसर में लॉ रखा हुआ है ताकि आपको बता सकूं कि लॉ इतना बड़ा है, ओपन बुक पॉलिसी है, लेकिन आपने लिखना कितना सा है, आपने लिखना सिर्फ और सिर्फ इतना है। क्या यहां तक बात समझ आती है? Because जो चीज सवाल में नहीं दी हुई और वो रेलिवेंट नहीं है तो उसको क्यों लिखना पेपर में?
जो चीज सवाल में दी है उसको लिखूं। क्या अफेयर और business of the company is conducted prejudice to the interest of the company and its creditor? Yes. क्या डीफ्रॉड क्रेडिटर किया है? बिल्कुल, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट दिखाया था, एक्चुअल एक्यूमुलेटेड लॉसेस है। क्या कंपनी की परफॉर्मेंस डिटेरिएट हुई है? हाँ बिल्कुल, एक्यूमुलेटेड लॉसेस एक्सीड कर रहे हैं 60% of the paid up capital अगर आप सवाल में कैलकुलेट करें। और डेट टू इक्विटी रेशियो भी बियॉन्ड 9:1 हो चुका है। क्यों? Because जब इक्विटी ही नेगेटिव हो चुकी है तो इसका मतलब 9:1 क्या 10:1 भी होगा तब भी नॉन कंप्लाइंट हो जाएंगे। और जब एडमिनिस्ट्रेशन तो आपके पास होना कितना चाहिए था? आपके पास 60% होना चाहिए था। उस 60% की प्यारे बच्चों आपने कैलकुलेशन दिखा दी, 60% की आपने कैलकुलेशन दिखा दी, सही है कि ये आपकी लोन की अमाउंट है, ये लोन की अमाउंट है आपके पास, और इस लोन की अमाउंट का 60% of the paid up capital of the company, तो उससे ज्यादा ही बढ़ना है मेरे पास। क्या यहां तक बात समझ आती है बच्चों? तो कितने आराम से मैंने 505 का रेफरेंस लिया, फिर 277 का रेफरेंस लिया, फिर 278 का रेफरेंस लिया, फिर 286 का रेफरेंस लिया। क्या यहां तक बात समझ आती है? फिर 291 का रेफरेंस लिया। आखिरी चीज, if the company is unable to pay its debt, section 302 के तहत company when deemed unable to pay its debt, तो मैं वाइंडिंग अप की एप्लीकेशन भी कोर्ट में दे सकता हूं। याद आ रहा है? मैं वाइंडिंग अप की एप्लीकेशन भी कहां जमा करा सकता हूं प्यारे बच्चों? मैं वाइंडिंग अप की एप्लीकेशन भी कोर्ट में जमा करा सकता हूं। हन्नान देखिए, इन्वेस्टिगेशन अगर आप चाहें तो लिख सकते हैं कि investigate the affairs of the company, but यहां मसला है कि वहां पे ये कह रहा है कि यार आपके जो पैसे फंसे हुए हैं, आपका जो 100 मिलियन का लोन है, ये 200 मिलियन का लोन है, इससे रिलेटेड आप क्या क्या कर सकते हैं। समझ आ रही है आपको? आखिरी चीज, सेक्शन 113, अगर मैंने लोन दिया होगा तो कोई सिक्योरिटी होगी, और वो सिक्योरिटी को बेचने के लिए मैं कोई रिसीवर या मैनेजर भी अपॉइंट कर सकता हूं प्यारे बच्चों। तो अगर आप इस आंसर को देखें, अगर इस आंसर को देखें तो ये पूरा का पूरा आंसर मेरे पास कहां से बना हुआ है? Under the provision of the Companies Act 2017, सही है। मैं यहाँ पे कंपनी कॉर्पोरेट restructuring एक्ट नहीं लिखूंगा, क्लियर है बच्चों? यहां तक बात समझ आती है? तो आप देख रहे हैं किस तरीके से विंटर, बस साइकी समझने की कोशिश करें किस तरीके से icap ने विंटर 22 में अदर देन कंपनीज एक्ट पूछा और किस तरीके से समर 22 में उसने आपसे कंपनीज एक्ट से रिलेटेड चीजें पूछी। तो सवाल की सीक्वेंस भी ऐसे होने, प्रैक्टिस जब आप करें तो इस तरीके से करें कि यहाँ पे क्यों कंपनीज एक्ट का हमने ये सेक्शन लिया है, क्यों हमने बाकी चीजें नहीं लिखी। जब तक आपको ये पता नहीं होगा पेपर पास करना थोड़ा सा प्यारे बच्चों मुश्किल हो जाएगा, पेपर पास करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। क्लियर हम सारे यहाँ पे? तो इस तरीके से सेक्शन 505, फिर 277, फिर 278, फिर 286, फिर 291 और फिर उसके बाद जाके सेक्शन 302 और आखिरी सेक्शन 113 का भाई सिक्योरिटी बेच दो। मुझे एक बात बताएं, कॉर्पोरेट रिहेबिलिटेशन एक्ट अप्लाई क्यों नहीं करा? जल्दी सर, सवाल में एसिड ही मेंशन नहीं करे उसने आपको, सवाल में एसिड मेंशन, और कॉर्पोरेट एक्ट का स्कोप ही क्या है? Qualifying creditor having 2/3 value of the asset. Although अगर आप चाहें तो ये एजम्पशन लिख के लिख सकते हैं कि मेरे पास एक और तरीका ये है कि मैं ये काम भी कर सकता हूं, लिख सकते हैं, बट मैंने क्यों नहीं लिखा, इस वजह से नहीं लिखा बच्चों। क्या यहां तक बातें समझ आ रही है सबके? और सेकंड चीज लिमिटेड टू कंपनीज एक्ट है, जबरदस्त, लिमिटेड टू कंपनीज एक्ट है, जबरदस्त। बच्चों ये बात समझ आ रही है? कुछ फायदा हो रहा है प्यारे बच्चों को पढ़ना किस तरीके से कि अगर mediation arbitration से 15 नंबर का सवाल लाजमी आना है तो इससे रिलेटेड जितने भी सेक्शन है उसको अच्छे से रीड करना है। जहां पे इंटरप्रिटेशन और इलस्ट्रेशन का मसला है वो ग्रिप में होना चाहिए। पेपर खुलते हुए 3/4 मेजोरिटी कैसे कैलकुलेट होगा ये नहीं होना चाहिए, 3/4 मेजोरिटी कैसे कैलकुलेट होता है ये पता होना चाहिए। प्लस इन सारे सेक्शंस को, सारी चीजों को एक जगह इकट्ठा करके हम ये देखना है कि कौन सा सेक्शन किस स्कोप में अप्लाई हो रहा है। प्यारे बच्चों फायदा हो रहा है, थोड़ा सा समझ आ रही है कि आपके अगर आपने 5-6 दिन लॉ को दिए हुए तो आपने किस तरीके से तैयारी लेके चलनी है। काशिफ बिल्कुल लिख सकते थे, बिल्कुल लिख सकते थे मेरा बच्चा, बिल्कुल लिख सकते थे।
चले जी, एक और सवाल बच्चों देख लें, थोड़ा फायदा हो जाएगा बच्चों, एटलीस्ट अप्रोच समझ आ जाएगी चीजों को लेके कैसे चलना है। अच्छा जी, DL is a listed company. DL is a listed company engaged in the business of manufacturing of marketing of chemicals. DL holds investment the following unlisted company. DL की एक होली ओन्ड सब्सिडरी है OL, सही है। कितने परसेंट होल्डिंग है? 100% होल्डिंग है, सही है। DL की एक और जगह होल्डिंग है कहां? DL की एक और जगह होल्डिंग है प्यारे बच्चों कहां? CPL में। कितने परसेंट होल्डिंग है? 45%। DL की एक और जगह होल्डिंग है कहां? ML। कितने परसेंट होल्डिंग है? 40%। और सवाल में लिखा हुआ है, सवाल में लिखा हुआ है, सवाल में लिखा हुआ है OL also holds 30% shares in CPL. OL also holds 30% shares in CPL and 60% shares in ML and 60% shares in ML। क्या यहां तक बात समझ आती है? ये क्लियर है बच्चों? बड़ा जबरदस्त सवाल है, बड़ा जबरदस्त सवाल है, सही है। और अगेन देख लें सवाल कौन से टाइम का कर रहे हैं, रिसेंट टाइम का कर रहे हैं, समर 22 का कर रहे हैं, सही है। क्वेश्चन नंबर 2 कर रहे हैं, थोड़ा देखिएगा इसको। DL is a listed company. अच्छा, during the month of May 2022 following decision were taken in the DL's board meeting. Approve the terms of contract under which CPL will supply raw material to DL. CPL will supply raw material to DL. CPL जो है वो raw material supply करेगा DL को at a special discount of 40%, at a special discount of 40% on the prevailing price and an exceptionally favorable credit period of 180 days or credit period of 180 days. The contract shall be for the period of 3 years effective from the signing date. प्यारे बच्चों मुझे बताएं क्या DL और OL, क्या DL और CPL, क्या DL और CPL associate company है? जल्दी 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 मेरे बच्चों, क्या DL और CPL associate company है?
क्या ये जो स्पेशल क्रेडिट दे रहा है, क्या ये स्पेशल क्रेडिट दे रहा है तो क्या ये सेक्शन 199 को अप्लाई कर देगा? Investment in associated companies and undertaking, याद आ रहा है क्या आप कोई भी लोन इन्वेस्टमेंट एसोसिएटेड कंपनी में नहीं कर सकते unless with the special resolution, याद आ रहा है प्यारे बच्चों? और वो कहता है कि अगर आपने लोन वगैरह नहीं दिया, अगर आपने रॉ मटेरियल दे दिया और आपने कहा एक साल बाद पैसे देना, तो इसका मतलब है आपने लोन ही दे दिया ना यार, रॉ मटेरियल वो बेच के पैसे रख लेगा और एक साल बाद आपको रिपे करेगा, तो टेक्निकली स्पीकिंग आपने लोन ही दे दिया ना। याद आ रहा है भाई? कितना मतलब क्या जो कैफ के सवाल है वो पूछ रहा है हमसे, सही है। Under the applicable corporate laws, under the applicable corporate laws, discuss the statutory compliances to be made by the DL in respect of the contract with CPL and subsequent transaction made there. हाँ जी, क्या करना पड़ेगा? स्टैट्यूटरी कंप्लायंस क्या करनी पड़ेगी? जल्दी जल्दी छेती छेती। हाँ जी बच्चों जल्दी। शेयर होल्डर की मीटिंग कॉल करनी पड़ेगी, मीटिंग से पहले उनको सारे फैक्ट्स बताने पड़ेंगे, स्पेशल रेजोल्यूशन पास करवाना पड़ेगा। Section 199, special resolution with terms and condition to be due diligence, directors को ड्यू डिलिजेंस करनी पड़ेगी कि सामने वाले पैसे दे देंगे। जबरदस्त प्यारे बच्चों, देखिए सवाल समझे, discuss the statutory compliance to be made by DL। खुदा का वास्ता है, डीएल कोई इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा है सीपीएल में, डीएल कोई सीपीएल को रॉ मटेरियल सप्लाई नहीं कर रहा है, it's the CPL जो कि डीएल को। सेक्शन 199 तो सीपीएल के ऊपर अप्लाई होगा। सेक्शन 199 सी, आपको सेक्शन का और लॉ का स्कोप पता होना चाहिए। सेक्शन 199 जो अप्लाई होगा वो सीपीएल के ऊपर अप्लाई होगा, वो डीएल के ऊपर अप्लाई थोड़ी होगा। और सवाल की रिक्वायरमेंट बड़ा कैटेगोरिकली कह रही है, बड़ा कैटेगोरिकली कह रही है statutory compliance to be made by the DL in respect of the contract। क्या यहां तक बात समझ आ रही है भाई? तो सेक्शन 199 अप्लाई नहीं होगा। बच्चों क्लियर है? ये जो बार बार icap आपको खेलता है ना, special discount, exceptionally favourable credit terms of 180 days, बच्चों क्लियर है?
बच्चों के मसला इसमें देखें, सीपीएल जो है वो डीएल को रॉ मटेरियल सप्लाई कर रहा है ना, तो सीपीएल ने अपने शेयर होल्डर से स्पेशल रेजोल्यूशन लेनी होगी। सवाल की रिक्वायरमेंट है कि discuss the statutory compliances to be made by the DL, not the CPL। अगर सवाल में सीपीएल लिखा होता तो क्या अप्लाई हो जाता? बच्चों जवाब दे दें। अगर सवाल में डीएल की जगह सीपीएल लिखा होता तो क्या अप्लाई हो जाता? तो सेक्शन 199 अप्लाई हो जाता। Because अगर एक कंपनी अपनी एसोसिएटेड कंपनी को रॉ मटेरियल एक स्पेशल क्रेडिट टर्म्स में दे रही है तो स्पेशल क्रेडिट टर्म्स लोन्स और गारंटी तसव्वुर किया जाएगा, ठीक है। तो वो उस वक्त तक नहीं दे सकती जब तक शेयरहोल्डर के अप्रूवल है। लेकिन सवाल में सीपीएल थोड़ी लिखा हुआ है, सवाल में तो लिखा हुआ है डीएल। तो डीएल को तो एक अच्छी चीज मिल रही है, डीएल को तो फायदा हो रहा है, तो डीएल क्यों शेयरहोल्डर के अप्रूवल लेगा? डीएल किस चीज का ड्यू डिलिजेंस करवाएगा? क्लियर है बच्चों सारे यहां तक? तो इसका मतलब है पहली चीज तो ये कि एसोसिएटेड कंपनी तो है, पहली चीज तो ये एसोसिएटेड कंपनी तो है। सेक्शन 199 पूरा आपके सामने लिखा हुआ है। Section 190 will not apply because DL is not making any investment by way of loans, advance, equity और गारंटी। आप समझ रहे हैं, section 199 will not apply because DL is not making any investment, it's the CPL who is making an investment and the requirement of the question is for DL। क्या यहां तक बात समझ आती है? यही डीएल को अगली अटेम्प्ट में पूछ के वो सीपीएल कर दे, ये डीएल को चेंज करके सीपीएल कर दे, सेम आंसर सेम क्वेश्चन, सब कुछ सेम, सिर्फ डीएल की जगह क्या लिख देगा? सिर्फ डीएल की जगह अगर सीपीएल लिख दे मेरे प्यारे बच्चों, तो अब आपका आंसर कहां से अप्लाई हो जाएगा? अब आपका आंसर कहां से बनेगा? मुझे एक बात समझ आ रही है, ये सिर्फ एक वर्ड चेंज हो जाएगा, एक वर्ड चेंज हो जाएगा, एक वर्ड चेंज हो जाएगा और आपका सेक्शन चेंज हो जाएंगे। ये इतना ट्रिकी पेपर है। तो सेक्शन 199 सिर्फ रीड नहीं करना है, अगेन मैं बार बार आपसे कह रहा हूं, सेक्शन 199 का स्कोप पता होना चाहिए कि इसका स्कोप क्या है, ये अप्लाई किसके ऊपर अप्लाई होता है।
A company shall not make any investment in any of its associated companies or associated except under the authority of a which shall indicate the nature, period, amount of investment, and the terms and conditions attached thereto. The term investment shall include equity, loans, advances guaranteed by whatever name called, except for the amount due as a normal trade credit. तो ये normal trade credit नहीं है, तो special credit है, ये तो special credit है। लेकिन बात है कि सेक्शन 199 अप्लाई नहीं होगा। अप्लाई क्यों नहीं होगा? Because वो कह रहा है कि भाई आप डीएल हो, डीएल के पर्सपेक्टिव से आंसर बताएं। उसने क्या करना होगा? तो उसने सेक्शन 208 अप्लाई करना होगा, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन, और रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन से रिलेटेड जो रेगुलेशन है वो अप्लाई करनी होगी। सुनिएगा इसका आंसर बनता कहां से? Related party transaction section 208। A company may enter into a contract or arrangement with a related party only in accordance with the policy approved by the board, subject to such condition as may be specified with respect to any company which is a holding subsidiary. तो अपनी होल्डिंग कंपनी के साथ भी कोई ट्रांजैक्शन करने जा रहे हैं तो policy approve by the board होनी चाहिए। और every contract arrangement entered into subsection 1 shall be referred in the board's report to the shareholder along with the justification for entering into such contract or arrangement. Taimur Asif, लेकिन आपने आंसर सीएल के एस्पेक्ट से थोड़ी देना है, आपने तो आंसर डीएल के एस्पेक्ट से देना है। आपने तो आंसर सीएल के एस्पेक्ट से देना ही नहीं है ना, आपने आंसर देना किसके एस्पेक्ट से? Yes yes yes, in case of CL both will apply 199 plus 208। क्यों? रिकॉर्ड में तो मेंटेन करना पड़ेगा। आरपी के साथ जितनी ट्रांजैक्शन है जो कुछ भी, और उसमें अगर कोई डायरेक्ट इंटरेस्टेड है तो आपको सारे रिकॉर्ड मेंटेन करने पड़ेंगे। सुनिएगा मेरी बात को, सीओसीजी अप्लाई हो जाएगा, सीओसीजी अप्लाई हो जाएगा कि रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन अगर है तो ऑडिट कमेटी में रिकमेंड होगा और same shall be placed before the board for the review and approval. क्या यहां तक बात समझ आती है? तो कहां आपकी सोच सिर्फ सेक्शन 199 में जा रही थी और कहां इसका आंसर सेक्शन 208 से आया, फिर रिलेटेड पार्टी रेगुलेशन से आया, फिर कोड ऑफ, तो sir code of corporate governance क्यों अप्लाई करा? कोड ऑफ, तो ये जो सवाल में लिखा हुआ है लिस्टेड कंपनी में, ये जानबूझ के लिखा गया है लिस्टेड कंपनी, समझ आ रही है? जो सवाल में लिखा गया है लिस्टेड कंपनी, और अगर आगे लिख दिया जाता कि 60% होल्डिंग इसके ही फेडरल गवर्नमेंट के पास है, तो फिर क्या अप्लाई हो जाता? फिर पब्लिक सेक्टर रूल्स भी अप्लाई हो जाते।
तो सीओसीजी भी अप्लाई हो गया। चूंकि लिस्टेड कंपनी है तो पीएसएक्स की रूल बुक भी अप्लाई हो जाएगी, पीएसएक्स की रूल बुक भी अप्लाई हो जाएगी कि अगर किसी आरपी के साथ, किसी सब्सिडी के साथ या एसेट कंपनी के साथ आप 10% से ज्यादा ट्रांजैक्शन कर रहे हो, परचेज सेल कर रहे हो, तो वो आपने स्टॉक एक्सचेंज को इंटीमेट करना है, तो पीएसएक्स रूल बुक भी अप्लाई हो जाएगा। ये चार चीजें अप्लाई हो जाएंगी प्यारे बच्चों। आपको स्कोप और लिंकिंग आपको लाजमी पता होनी चाहिए। समझ आ रहा है बच्चों? तो जो टाइम रह गया है और जो 6-7 दिन एलोकेट करने हैं लॉ को, तो इस तरीके से एलोकेट करना है और लॉ से बातें करनी है। क्या करनी है? लॉ के साथ बातें करनी है आपने कि अगर सवाल में सेक्शन 199 अप्लाई क्यों नहीं हुआ, सवाल में सेक्शन 199 अप्लाई क्यों नहीं हुआ, अगर सवाल में डीएल की जगह सीपीएल आता तो मेरा आंसर क्या हो जाता, तो क्या 199 अप्लाई होता, तो क्या सेक्शन 208 भी अप्लाई होता कि नहीं होता, क्या आरपी वाला सेक्शन भी अप्लाई होता कि नहीं होता, क्या पीएसएक्स रूल बुक भी अप्लाई होती नहीं होती, क्या सीओसीजी भी अप्लाई होता कि नहीं होता। फिर ये बात आ जाती प्यारे बच्चों को, यहां तक बात समझ आती है। सीपीएल के साथ ट्रांजैक्शन हुई है तो खुदा का वास्ता है COCG PSX rule book apply नहीं होगी, तो आंसर 199 और 208 तक लिमिट रहेगा। ये एक वर्ड में चेंज करूंगा मेरा आंसर चेंज हो जाएगा। तो सिर्फ लॉ को रीड नहीं करना है, लॉ से बातें करनी है आपने कि यार अगर सवाल में ये होगा तो इस तरह हो जाएगा, अगर इसमें ये लिखा हुआ है तो ये होगा, ये चीज इसके ऊपर अप्लाई होगी, इसके ऊपर अप्लाई नहीं होगी। अच्छा जी, सुनिएगा मेरी बात को, बड़े गौर से सुनना है सबने। दूसरी requirement, principally approved to amalgamate OL and ML with and into DL। Principally अगर पब्लिक सेक्टर कंपनी होगी और लिस्टेड होगी आईफोन, तो फिर पब्लिक सेक्टर रूल्स भी अप्लाई होंगे और सीओसीजी भी अप्लाई होगा और दोनों से कंप्लाई करना होगा। डन हो? Principally approved to amalgamate OL and ML, OL and ML with and into DL to achieve the economics of scale and the efficiency। सही है। अच्छा, amalgamation की बात हो रही है, मैं समरी में चला गया। amalgamation की बात हो रही है, मैं समरी में चला गया बच्चों। amalgamation की बात हो रही है, मैं आपके साथ चला गया, कहां चला गया? समरी में चला गया। मैंने कहा amalgamation, amalgamation, ये रही amalgamation, सही है। तो सेक्शन 282 अप्लाई होगा।
लेकिन amalgamation ये भी लिखा हुआ है, तो सेक्शन 284 भी अप्लाई हो सकता है। और सेक्शन 284 कह रहा है कि amalgamation of wholly owned subsidiaries in holding company, तो 282 भी। अच्छा, अगर 282 अप्लाई होगा तो जल्दी से बता दें एक और सेक्शन अप्लाई हो जाएगा। कौन सा सेक्शन अप्लाई हो जाएगा अगर 282? तो 282 स्टार्ट ही कैसे होता है कि इन एडिशन टू 279, सही है। वो सारे मामला तो करना है, लेकिन ये स्पेसिफिक सिनेरियो में भी करना है। तो मुझे तो ये देखना पड़ेगा कि 282 अप्लाई हो रहा है कि 284 अप्लाई हो रहा है। 284 कब अप्लाई होगा? जब वो होली ओन्ड सब्सिडीज अमलगमेट हो रही है। अगर होली ओन्ड सब्सिडीज अमलगमेट हो रही है प्यारे बच्चों, अगर तो होली ओन्ड सब्सिडी, तो क्या डीएल की एमएल में कितने परसेंट होल्डिंग है? 40। ओएल की कितने परसेंट होल्डिंग है? डीएल की कितने परसेंट होल्डिंग है? 60। 60 प्लस 40 कितना बन गया प्यारे बच्चों? तो एमएल भी मेरी होली ओन्ड सब्सिडरी है और डीएल की ओएल में कितनी होल्डिंग है? वहां भी 100% है। तो इसका मतलब है ये होली ओन्ड सब्सिडरी को अगर मैं अमलगमेट करने जा रहा हूं, होली ओन्ड सब्सिडरी को अगर मैं अमलगमेट करने जा रहा हूं, अगर होली ओन्ड सब्सिडरी को मैं अमलगमेट करने जा रहा हूं प्यारे बच्चों, तो इसका मतलब है इसका आंसर कहां से बनेगा? इसका आंसर सेक्शन 284 से बनेगा प्यारे बच्चों। लेकिन अगर सीपीएल को ओएल के साथ अमलगमेट करने जा रहा हूं, अगर सीपीएल को ओएल के साथ अमलगमेट करने जा रहा हूं, जल्दी जल्दी जल्दी, पहला सिनेरियो ओएल और एमएल आपस में अमलगमेट होने जा रही है, ओएल और सीपीएल आपस में अमलगमेट होने जा रही है, ओएल और सीपीएल, तो 282 प्लस 27, बस ये तैमूर जबरदस्त कि you have to know the scope of the standard के भाई 282 यहां अप्लाई होगा और जब 282 अप्लाई होगा तो 279 भी अप्लाई होगा, जब 279 अप्लाई होगा तो 281 जो नोटिस वाला सेक्शन है, इंफॉर्मेशन वाला सेक्शन है, वो भी अप्लाई होगा। क्या यहां तक बात समझ आती है मेरे बच्चों? जबरदस्त, बेहतरीन हो गया, बेहतरीन हो गया। तो बस जब मैंने स्टैंडर्ड पिक कर लिया उसके बाद कोई मसला ही नहीं है। मैंने सिर्फ और सिर्फ सिनेरियो उसको एक्सप्लेन कर दिया कि दोनों के बोर्ड अप्रूवल का होना जरूरी है, स्वैप रेशियो होना चाहिए, वैल्यूएशन होनी चाहिए, ये सारे मामला मैं लिख दूंगा। डन हो गया बच्चों? चलें जी, जबरदस्त। आपका जो 3/4 मेजोरिटी वाला मसला है और वो जो 9/10 वाला मसला है उसको रिजॉल्व करना है। जो 3/4 मेजोरिटी वाला मसला है और जो 9/10 वाला मसला है उसको रिजॉल्व करना है।
तो अगले 10 मिनट हम इंशाल्लाह और लगाते हैं। तो आप देख रहे हैं icap सवाल किस तरीके से पूछ रहा है, किसी अटेम्प्ट में amalgamation पूछ रहा है, किसी अटेम्प्ट में restructuring की तरफ जा रहा है, किसी अटेम्प्ट में रिहेबिलिटेशन की तरफ जा रहा है, किसी अटेम्प्ट में वो कंपनीज एक्ट के जो सेक्शन उसकी तरफ जा रहा है, लेकिन डायरेक्टली नहीं जा रहा है। वो कहते हैं under the applicable corporate laws मुझे बता दो, कंपनीज एक्ट के हिसाब से बता दो, कंपनी के हिसाब से कौन कौन से सेक्शन अप्लाई होंगे, सेक्शन का स्कोप ही नहीं पता होगा तो लिखने लगे कैसे यार प्यारे बच्चों। यहां तक बात समझ आती है, कुछ फायदा हो रहा है बच्चों? और अगर इंशाल्लाह, ये तो खैर एक वर्कशॉप है, जो हमारा खैर जो हमारा CFAP 2 का बैच है वो तो हम तो खत्म हो गया है, लेकिन जो टॉप जितने भी टॉपिक्स अगर हम उसको इस तरीके से लेकर चल रहे हैं कि एक घंटे में शेयर्स पूरा रिवाइज कर लो, एक ऐसे डायग्राम के साथ, एक ऐसे हैंडआउट के साथ सारी चीजें लिंकिंग हो जाए कि PSX क्या कहता है, सिक्योरिटीज एक्ट क्या कहता है, पब्लिक ऑफरिंग क्या कहती है, प्राइवेट प्लेसमेंट क्या कहती है, इनसाइडर ट्रेडिंग कहाँ पे लिखा हुआ है, कहाँ कहाँ पे लिखा हुआ है, प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन कहाँ कहाँ पे लिखी हुई है, सही है। लेकिन उससे पहले ये मेहनत आपने करनी है कि आप स्कोप समझें यार, आप स्कोप समझें, ठीक है जी। और अभी और भी करना है इंशाल्लाह, अभी और भी चीजें देखनी है हमने। अब इंशाल्लाह फैरा भी देखना है, AML भी आज की क्लास में देखना है और COCG भी देखना है, तो थोड़ा सा चले रेडी हो जाए। Rubina Limited, a public unlisted company, is engaged in the business of manufacturing consumers healthcare products. The company has been facing difficulties in meeting its financial obligation and consequently the RL's TFC holder, creditors की बात कर रहे हैं आप, aggrieved by the non-payment of the last three installment, including profit, have threatened to apply to the court. The list of RL shareholder and the TFC holder as at 30 April 2021 is as follows. ये आपके नाम है, उनके पास कितने शेयर्स मौजूद है और उनके पास कितने TFC holder मौजूद, सही है। तो आपके पास शेयर होल्डर्स की भी डिटेल आ रही है और TFC holders की भी डिटेल आ रही है। टोटल कितने TFC holder है हमारे पास, टोटल नंबर ऑफ क्रेडिटर्स कितने हैं? डन हो गया भाई, ये डन है प्यारे बच्चों। सवाल कह रहा है वो, the management intend to resolve the issue in order to avoid litigation. In this regard, an application was submitted to the commission. In response, the commission has ordered RL to hold a meeting with the TFC holders. In compliance with the commission's order, RL has sent the notice of the meeting to all the TFC holders with the proposal to pay 50% of the outstanding amount as the final settlement. प्यारे बच्चों, कौन से सेक्शन की बात कर रहा है, जल्दी से बता दें क्या होने जा रहा है। कोर्ट को एक दरख्वास्त लिखी गई है, कमीशन को एक दरख्वास्त लिखी गई है कि जी TFC holder की मीटिंग कॉल की जाए। बस आप एक काम ये कर दें, TFC holder की मीटिंग कॉल कर दें, क्यों? Because मुझे डर लग रहा है कोई भी टीएफसी होल्डर अगर कोर्ट के पास चला गया और कोर्ट के पास उसने वाइंडिंग अप की पिटीशन दे दी तो फिर तो मैं बंद हो जाऊंगा। तो मुझे एक चांस तो दें यार, आपने वाइंडिंग अप भी करवानी है, अपनी इकोनॉमी बिठानी है, अपने पाकिस्तान बिठाने, एक चांस तो देना यार, क्रेडिटर को इकट्ठा तो करे ना। आपका ऑर्डर होगा तो ये सारे इकट्ठे हो जाएंगे एक जगह पर, सही है। और अगर किसी लोगों ने एग्री कर लिया तो एटलीस्ट कंपनी चलती रहेगी, चांस बनता रहेगा और restructuring होती रहेगी। समझ आता है लॉजिक, समझ आती है? अच्छा जी, Determine the quorum of the meeting and discuss the condition to be met for settling the outstanding amount as proposed by RL's management. Also discuss the information required. Information test section 279 है, तो information कौन से सेक्शन के तहत होगी जल्दी से बता दें। अभी समरी देखी हमने। जबरदस्त मेरे बच्चों, जबरदस्त जबरदस्त। Required to be provided to the concerned regulator in this regard. कितने नंबर का सवाल? तो आप समझ रहे हो, तो जब स्कोप पता होगा तो इंशाल्लाह आसानी रहेगी। कितने नंबर का सवाल? 4 नंबर का सवाल है। Determine the quorum of the meeting. अगर कोरम ऑफ the meeting की बात करूं मैं, पार्ट बी में भी आते हैं। मीटिंग का कोरम क्या होगा? Determine the quorum of a meeting and discuss the conditions to be met for settling the outstanding amount. Conditions क्या होंगे जिसके बेसिस पे ये जो अमाउंट प्रपोज की गई है वो सेटल हो जाएगा, सही है। और प्रपोज किया गया कि 50% पैसा ले लो, तो क्या कंडीशन होगी कि 50% ही पे करके सारी लायबिलिटी को इकट्ठा किया जा सकता है। एक चीज समझ लीजिएगा प्यारे बच्चों, कोरम से related the quorum of a meeting on the order of a commission or slash court may be determined by the commission slash court. तो अगर कमीशन या कोर्ट होगी वो कोरम डिसाइड कर सकती है। अगर उसने कोरम डिफाइन नहीं भी किया, अगर उसने कोरम डिफाइन नहीं भी किया तो कंपनीज एक्ट के जो सेक्शन है, कंपनीज एक्ट के जो सेक्शन है, लेकिन सर कंपनीज एक्ट के जो सेक्शन है वो तो कोरम बात करता है मेंबर्स की मीटिंग में, वो तो कोरम, तो अगर यहाँ पे कमीशन और कोर्ट ने अगर ऑर्डर दिया है तो वो अपने ऑर्डर में कोरम को डिफाइन कर सकती है, सही है, अपने ऑर्डर में कोरम को डिफाइन कर सकती है। डन हो गया भाई। असल जो मसला है प्यारे बच्चों यहाँ पर है, असल जो मसला है वो यहाँ पे, if a majority in number representing the 3/4 in value of the creditors or class of creditors or members as the case may be, members वाली लाइन हटा देते हैं, members का मसला ही नहीं है, present and voting either in person or via proxy are allowed by proxy at the meeting, agree to any compromise or arrangement, the compromise or arrangement shall, if sanctioned by the commission, be binding on the company, all its creditor. All का मतलब क्या? All का मतलब क्या? जो dissenting shareholder होगा, सॉरी जो dissenting creditor होगा उसके ऊपर भी अप्लाई हो जाएगा, सारे मेंबर्स के ऊपर भी अप्लाई हो जाएगा, लिक्विडेटर्स के ऊपर भी अप्लाई हो जाएगा, कंट्रीब्यूटर्स के ऊपर भी अप्लाई हो जाएगा। क्या यहां तक बात समझ आती है भाई?
बच्चों क्लियर है? अच्छा, तो जब वो 3/4 की बात कर रहा है तो मेरे पास 600 मिलियन के टीएफसीज हैं। हर टीएफसी कितने का है भाई, जल्दी से बता दें। मेरे पास 6 लाख टीएफसीज हैं और नंबर इन 1000 है, हर टीएफसी 50 रुपए का है, कितने बन गए भाई बता दें भाई? 30 मिलियन। ये टोटल वैल्यू हो गई 30 मिलियन का। 30 मिलियन का मुझे जल्दी से बता दें 3/4 कितना होगा? 22.5 मिलियन। डन हो गया प्यारे बच्चों, डन हो गया। अच्छा, इतने क्रेडिटर तो एग्री होने चाहिए, इतने क्रेडिटर तो एग्री होने चाहिए। अच्छा, और लिखा हुआ है मेजॉरिटी, तो नंबर ऑफ क्रेडिटर्स कितने हैं? तो मेजॉरिटी कितने हो गए? तो 6 का मेजॉरिटी कितना होगा प्यारे बच्चों? तो मतलब 4 क्रेडिटर का एग्री होना जरूरी है, 4 क्रेडिटर का एग्री होना जरूरी है। अगर 4 क्रेडिटर्स एग्री कर गए, अगर 4 क्रेडिटर्स एग्री कर गए और उन 4 क्रेडिटर्स के पास अगर इतना क्रेडिट अमाउंट है तो जाके ये बकिया 2 के ऊपर भी बाइंडिंग हो जाएगा। क्या मैं सही कह रहा हूं? 4 क्रेडिटर। तो अब इसका मतलब यह है, आपने icap को सिर्फ ये नहीं बताना है आप, तो इसका मतलब है 1 2 3 4 पास हो गया, reconstruction हो गई। जिन 4 पे टिक करा है, जिन 4 पे बॉक्स बनाए, 1 2 3 4, मीटिंग में दोनों हाथ उठा लिए इन लोगों ने। सर मेजोरिटी तो है लेकिन 3/4 नहीं है, लेकिन 3/4 नहीं है। अच्छा, ये जो 2,30,000 है, जो 2,30,000 है, इसको अगर आप 50 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर बनेगा 11,500, सही है। और ये जो 2,25,000 है, इसको अगर आप 50 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आपके पास बनेगा क्या? 11,250। दोनों को प्लस कर लेंगे आप, क्या दोनों को प्लस कर लेंगे मेरे प्यारे बच्चों?
22,750। और चाहिए कितने? चाहिए कितने? 22,500। तो क्या लॉ, तो क्या सैंक्शन पास हो जाएगी? क्या restructuring हो जाएगी? अगर BL, अगर DL और आईरिस लिमिटेड नहीं प्यारे बच्चों भी नहीं, क्यों? Because ये तो हो जाएगा, ये तो हो जाएगा, लेकिन मसला किस चीज का है? मसला किस चीज का है? मसला इस चीज का है प्यारे बच्चों, मसला इस चीज का है कि मुझे 4 क्रेडिटर चाहिए। तो इसका मतलब है जो बकिया 4 क्रेडिटर, मुझे टोटल 4 क्रेडिटर चाहिए, तो मुझे इनमें से, इसमें से, इनमें से 30,000, 40,000, 20,000, 55,000 में से 4 किसी भी दो को, चाहे वो 20,000 वाला बिल्कुल निकम्मे ही क्यों ना हो, कम ही होल्डिंग क्यों ना हो रही हो, मुझे उनकी होल्डिंग नहीं चाहिए, मुझे उनका सिर्फ नंबर चाहिए। बच्चों का यहाँ तक बात समझ आती है? तो icap को आपने इस तरीके से एडवाइस करना है और आंसर करना है, सही है। The total number of creditors are 6, therefore majority in number is 4, representing 3/4 of the value rupees 22,500 million. DL and IL representing rupees 22, इनका तो होना जरूरी है, इनमें से अगर कोई एक भी नहीं होगा तो पास नहीं हो सकता। Must agree to this arrangement, must, shall, ये लाजमी है। However, along with DL and IL, two more creditor must also present and vote to agree for the compromise or arrangement. क्या यहां तक बात समझ आती है? The company has disclosed to the commission by affidavit all material facts वगैरह, ये जो सेक्शन 281 वाला था, ठीक है, नोटिस वाली बात हो गई, डन हो गया बच्चों। अब वो आपसे अगला सवाल कहता है, अगला सवाल, और इसके अंदर अगर आपने थोड़ा सा और, इसके अंदर अगर आपने थोड़ा सा और समझना है चीजों को, थोड़ा सा और देखना है, तो इलस्ट्रेशन वगैरह हमने खैर क्लास में की थी, अगर आप बोलेंगे तो मैं आपको रिपीट कर दूंगा, सही है। Assume that the dispute with the TFC holders mentioned in above was settled on 2nd May 2021 and there is no change in the shareholding structure. On 4th May 2021, CPL, a public unlisted company engaged in the manufacturing of pharmaceutical products, decided to acquire the entire, बच्चों ये सुनिएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है ये, अल्लाह का वास्ता सुनिएगा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, सही, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। On 4 May 2021, CPL, a public unlisted company engaged in the manufacturing of pharmaceutical products, decided to acquire the entire shareholding of RL. On 14 May 2021, share transfer scheme was forwarded by CPL to RL shareholder, according to which RL shareholder will get one share of CPL against every two shares of RL. FBL and NTL outrightly refused to avail the scheme, as both were of the opinion that it is not fair value of their investment RL, while BL, DL, ABA, AR and AS had already shared their assent with the scheme by 31 May 2021.
डिस्कस 8 नंबर का सवाल, सवाल क्लियर है? Discuss whether the shares transfer scheme offered by the CPL can be implemented. Advise the course of action to be taken by the CPL in order to settle the matter with the FBL and NTL. हाँ जी बच्चों, मैं एक शेयर होल्डर हूं। मैं कौन सा शेयर होल्डर हूं? मेरा क्या नाम है? मेरा नाम है CPL, ऐसा ही है? मैं CPL हूं बच्चों, ऐसा ही है। मैं एक कंपनी का शेयर होल्डर हूं। 2 मिलियन में से मेरे पास 1,90,000 शेयर्स आ रहे हैं, मतलब 10% से कम आ रहे हैं, सही है। और मैं 100% इसको टेक ओवर करने जा रहा हूं, 100% इसको एक्वायर करने जा रहा हूं। सबसे इंपॉर्टेंट लॉ कौन सा अप्लाई हो जाएगा, जल्दी से बता दे। सबसे इंपॉर्टेंट लॉ कौन सा अप्लाई हो जाएगा प्यारे बच्चों? 10% से कम होल्डिंग है, सब्सटेंशियल एक्विजिशन टेक ओवर। यार क्या हो गया बच्चों? Substantial acquisition take over. Umar साहब, सब्सटेंशियल एक्विजिशन टेक ओवर। मैं शेयर होल्डर हूं, मेरे पास 10% से कम होल्डिंग है, मैं 100% एक्वायर करने जा रहा हूं। बच्चों जिस कंपनी के शेयर्स एक्वायर करने जा रहे हैं आप, वो अनलिस्टेड कंपनी है, वो अनलिस्टेड कंपनी है। टेक ओवर लिस्टेड कंपनी पे अप्लाई होता है। खुदा का वास्ता है टेक ओवर पढ़ लेते हो पूरा पूरा, स्कोप क्लियर होना चाहिए हमें यार। हमें इसको खुदा ना खास्ता ये अगर यूएन हटा दूं ना, मैं सिर्फ यूएन हटा दूं, है क्या हटा दूं? सिर्फ यूएन हटा दूं, आप सोच नहीं सकते आपका आंसर कहां चला जाएगा। समझ आ रही है बात बच्चों? ये जो बात की समझ आई आपके कि सिर्फ इसमें से क्या मिटा दूं मैं? तो अगर ये लिस्टेड कंपनी होती और मैं कंपनी को ऑफर करता कि मुझे तुम्हारे शेयर होल्डर से शेयर्स चाहिए और मैं शेयर्स परचेज करने जा रहा हूं, बच्चों याद है ना टारगेट कंपनी, टारगेट कंपनी कौन होगी? टेक ओवर में क्या था, टारगेट कंपनी कौन होती है?
टारगेट कंपनी को या तो लिस्टेड कंपनी हो या होल्डिंग कंपनी लिस्टेड हो। तो इसका मतलब है टेक ओवर अप्लाई नहीं होगा भाई, टेक ओवर अप्लाई नहीं होगा बच्चों। ये क्या अप्लाई होगा? ये सेक्शन 285 अप्लाई हो जाएगा। यहां पे सेक्शन 285 अप्लाई हो जाएगा, सही है। और जब सेक्शन 285 आपको अप्लाई करना होगा, power to acquire the shares of the members dissenting from the scheme और कॉन्ट्रैक्ट। क्लियर है बच्चों यहाँ पे? हाँ जी, क्या हो गया? देखें यार बच्चों, लॉ का है ना थोड़ा सा स्कोप समझने की कोशिश करें। क्या लिखा हुआ है यहाँ पे बताएं। तो ये इस जब ये लॉ ड्राफ्ट हुआ तो यहाँ पे टेक ओवर की बात क्यों नहीं कही गई कि टेक ओवर? यहाँ पे समझने की कोशिश करें, we are scheme or contract involving the transfer of shares in any company to another company. या कंपनी खुद अपने शेयर्स ट्रांसफर करने जा रही है किसको? और टेक ओवर में क्या था? टेक ओवर में क्या था कि एक एक्वायरर टारगेट कंपनी के शेयर्स एक्वायर करने जा रहा है। यहाँ पे कंपनी अपने शेयर्स किसको ट्रांसफर करने जा रही है? किसी और कंपनी को ट्रांसफर करने जा रही है, एक अरेंजमेंट के तहत ट्रांसफर करने जा रही है। तो इस केस में शेयर होल्डर की 9/10 in the value of the shares, इनकी अप्रूवल लेना जरूरी है आपने।
वही काशी वही करवा देता हूँ, वही करवा देता हूँ बेटा, आ जाओ, चलो आ जाओ। एक काम करते हैं ना, एक काम करते हैं, एक सेकंड दे मुझे। अच्छा जी, अब देख ले बच्चों, रिवाइज कर लें अब इसको जल्दी से। देखें हमारे पास सबसे पहली चीज ये देख लें, सबसे पहली चीज ये देख लें, आपके पास कितने शेयर्स हैं? 2 मिलियन शेयर्स है, सही है। और हर शेयर कितने रुपए का है? 10 रुपए का है, ठीक है। और ये नंबर इन 1000 दिए हुए हैं। तो मैं बड़ा आसान काम करता हूँ, मैं 2 मिलियन को ना 10 से मल्टीप्लाई करता हूँ, 1000 करता हूँ। मैं सिंपल ये कहता हूँ 2 मिलियन में से मेरे पास कितने शेयर्स हैं? CPL, इसके शेयर्स माइनस कर दूं, because जब मैं ही एक्वायर करने जा रहा हूं तो मेरी अप्रूवल तो काम नहीं आएगी। डन हो गया बच्चों। और सवाल में लिखा हुआ था BL is an associate company of CPL whereas OL is a subsidiary company of CPL, whereas OL is a subsidiary company of CPL। तो OL किधर गई भाई? OL ये रही, इसके भी माइनस कर दूं? मुझे थोड़ा जवाब दे दीजिएगा बच्चों। चले कितना आंसर आया भाई, जल्दी से बता दें कितना आंसर आया। 2 मिलियन में से मैंने 190 माइनस कर दिए, ओनली सब्सिडी माइनस करूंगा, लॉ में लिखा हुआ है सब्सिडी माइनस होगी, एसोसिएट नहीं होगी। जल्दी कितना आंसर आया?
इसकी कितनी अप्रूवल चाहिए जल्दी से बता दें। हाँ तो मुझे भी पता है 9/10, आप मल्टीप्लाई करके बताएं ना जल्दी। ये आंसर आ रहा है, इतने मुझे अप्रूवल चाहिए, सही है, मुझे इतने की अप्रूवल चाहिए, सही है। अब मैं देखता हूं सवाल में मुझे दिया हुआ क्या है। सवाल में मैं ये देखता हूं FBL and NTL outrightly refuse to avail the scheme. FBL and NTL इन दोनों ने मना कर दिया कि हम तो अपने शेयर्स इस बंदे को ट्रांसफर नहीं करेंगे, सही है। FBL NTL को हटा दें। अच्छा, बाकी कह रहा है BL, DL, ABA, AR and AS। BL, DL, ABA, AR and AS, इन लोगों ने कॉन्सेंट दे दी है बच्चों। इनको ऐड कर ले जल्दी से, जल्दी से ऐड करें, जिन पे टिक लगा इनको ऐड कर दें। 1210 है, 1200। कितने और वोट चाहिए मुझे, कितने और वोट चाहिए मुझे? 239 चाहिए, सही है, 239। आप मुझे देखें यहाँ पे 239 देखें। सवाल में इसके ऊपर कुछ नहीं बोला गया, सवाल में इसने हाँ बोलिए ना बोलिए नहीं बताया गया, हाँ बोलिए ना बोलिए नहीं बताया गया, हाँ बोलिए ना बोलिए नहीं बताया गया, नहीं बताया गया। मुझे बताएं सवाल में जो बच गए उसको येलो से हाईलाइट कर दिया है, किसके वोट की सबसे ज्यादा अहमियत होगी? अगर असद नासिर, असद आजाद महमूद, आशिर खान, अहमद फरहान मान भी जाएं तब भी कुछ हो सकता है। किसको मनाना जरूरी है, किसको मनाना जरूरी है? बस जबरदस्त हो गया, जबरदस्त हो गया। तो वाटर लिली तो होना जरूरी है, वाटर लिली तो होना जरूरी है। डन हो गया प्यारे बच्चों, डन हो गया। यहां तक बात समझ आती है। लेकिन मसला यह है कि लॉ कहता है कि अगर आप कंपनी के शेयर होल्डर हो, नहीं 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 नहीं, सुनिएगा मेरी बात को, सुनिएगा मेरी बात को, सुनिएगा तला साहब, लॉ आपसे कहता है अगर आप कंपनी के शेयर होल्डर हो, अगर आप कंपनी के शेयर होल्डर हो और आपके पास और आपकी सब्सिडरी के पास मिला के अगर होल्डिंग 1/10 से ज्यादा है, क्या ऐसा है? क्या आपके पास और आपके पास, सीपीएल ये रही और बीएल उसकी सब्सिडी, ओएल उसकी सब्सिडी। आपके पास और आपकी सब्सिडी के पास अगर होल्डिंग प्लस कर ले तो क्या वो 1/10 से ज्यादा है? अगर मैं 3,90,000 को 2 मिलियन से डिवाइड करूं तो क्या 1/10 से ज्यादा है? तो लॉ कहता है कि ऊपर वाली जो 3/4 वाली कंडीशन है वो तो कंप्लाई करनी ही पड़ेगी, जो 3/4 वाली सॉरी जो 9/10 वाली कंडीशन है वो तो कंप्लाई करनी ही पड़ेगी, लेकिन आपने एक और चीज भी कंप्लाई करनी पड़ेगी, और वो क्या? नहीं, एक और चीज भी कंप्लाई करनी होगी, वो क्या? आपके पास मेजोरिटी क्रेडिटर्स नंबर्स में भी मेजोरिटी होनी चाहिए, सिर्फ वैल्यू में नहीं होनी चाहिए। ये नंबर तभी अप्लाई होगा जब आपके और आपकी सब्सिडी के पास 1/10 से ज्यादा होल्डिंग है। CPL offers the same terms to all the holder of the shares and in addition to the 9/10 value of the shares of the holder who approved the are not less than 3/4 in number of holder. 3/4 in number, 3/4 in number. तो इसका मतलब है total number of share holders कितने हैं प्यारे बच्चों? जल्दी से बताएं, टोटल नंबर ऑफ शेयर कितने? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14। 14 में से मेरे अपने कितने हैं? 14 में से मेरे अपने कितने, जल्दी से बता दें, 14 में से मेरे अपने कितने हैं? मैं और मेरी सब्सिडी इसको माइनस कर दूंगा, माइनस कर दिया, कितना आया? 12। 12 में से 3/4 कितना हुआ जल्दी से बता दें, 12 का 3/4 कितना हुआ? 9। तो इसका मतलब है अगर मैं वाटर लिली को मना भी लेता हूं, अगर मैं वाटर लिली को मना भी लेता हूं तो कौन से लोग एग्री कर गए थे प्यारे बच्चों? जल्दी से बता दें कौन कौन से लोग एग्री कर गए थे जिन पे टिक लगाया था, जिन पे टिक लगाया था। सुनिएगा, पहला बंदा एग्री कर रहा था, दूसरा बंदा एग्री कर गया था, तीसरा बंदा एग्री कर गया था, चौथा बंदा एग्री कर गया था, पांचवा बंदा कौन सा था? वाटर लिली, सही है। पांचवा बंदे का नाम क्या था? Water lily. ये भी अगर एग्री कर जाए, ये भी अगर एग्री कर जाए तो पांच बनते हैं, तो पांच बनते हैं, तो बचे कितने भाई, बचे कितने, चाहिए कितने थे? चार और चाहिए, चार और चाहिए प्यारे बच्चों। तो इसका मतलब है ये जो है ना, ये जो है जो हमारे पॉलिटिक्स में भी होता है, ये छोटे वाले भी अब चाहिए होंगे। समझ आ रही है? इसमें से एक पाकिस्तान है, एक बहादराबाद है। क्लियर हो गया भाई सारे यहां तक? मुझे ये बात समझ आती है। तो लॉ ये कहता है बेसिकली, रिवीजन हो गया थोड़ा सा अच्छा। As only 5 holder has approved, 4 additional holder must also approve, including waterfall. Including what? इसका तो होना जरूरी है।
चले जी। अच्छा, एक चीज सुन लें, एक चीज सुन लें जो थोड़ी सी कंफ्यूजन आपको रहती है, इसको समझ लें। आपके मेरे पास प्यारे बच्चों टोटल नंबर ऑफ क्रेडिटर्स कितना है, जल्दी से बता दें। लेट से कोई भी नंबर बता दें, 12, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ क्रेडिटर्स कितने हैं? टोटल नंबर ऑफ क्रेडिटर्स कितने हैं? 12, सही है। और लॉ क्या कहता है? लॉ कहता है majority 3/4 in value present and vote. Done हो गया प्यारे बच्चों, डन हो गया। अब मेरा सवाल आपसे ये है, ये जो टोटल नंबर ऑफ क्रेडिटर्स 12 है, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ क्रेडिटर कितना है? 12। मीटिंग में आए 10 बंदे, 2 एब्सेंट थे, 2 एब्सेंट थे। मीटिंग में कितना है? 10 बंदे। 10 बंदों में से, 10 बंदों में से 5 ने एफ लिख रहा हूं फेवर में वोट दिया, 4 ने अगेंस्ट में वोट दिया, और एक जो था वो चुपचाप बैठा हुआ था, न्यूट्रल था। अच्छा, अमाउंट ऑफ क्रेडिटर जो है, अमाउंट ऑफ टोटल क्रेडिटर्स जो है, लेट से वो 120 रुपए, हर क्रेडिटर के पास 10 रुपए, हर क्रेडिटर के पास 10 रुपए। मुझे बताएं क्या 3/4 मेजोरिटी पास हो गया? हाँ जी बच्चों, ये मेजोरिटी किससे निकालूं, मतलब किसको किससे मल्टीप्लाई करूं? 12 का मेजोरिटी लूं, 10 का मेजोरिटी लूं, 5 का मेजोरिटी लूं, 9 का मेजोरिटी लूं, किसका मेजोरिटी लूं? प्यारे बच्चों 9th का मेजोरिटी निकलेगा, सही है। 9 का मेजोरिटी कितना होता है?
9 का मेजोरिटी कितना होगा भाई? जल्दी छेती छेती, 5। तो क्या 5 लोगों ने फेवर में वोट दिया है? अच्छा, हर क्रेडिटर के पास 10 रुपए ही है, तो 5 के पास कितनी वैल्यू हो गई? 50। क्या 50 3/4 रिप्रेजेंट करता है? तो 3/4 किसका लूं? 120 रुपए का, 120 रुपए का, 100 रुपए का, 50 रुपए का, 90 रुपए का, किसका लूं? जबरदस्त, 90 का मैं 3/4 लूंगा, कितना आया आंसर? 90 का 3/4 लूंगा, कितना आया आंसर? 60 रुपए। 90 का 3/4 6.7, 67.5 आया ना। 90 का 3/4 बनता है 67.5। अमाउंट कितनी बनी है? 50 रुपए की। ये जो सैंक्शन है, ये जो reconstruction है, ये जो restructuring है, ये पास नहीं हो सकता। क्या यहां तक बात समझ आती है? खुदा का वास्ते समझने की कोशिश करिएगा कि जो टोटल नंबर ऑफ क्रेडिटर्स आपके होंगे, जो टोटल नंबर ऑफ क्रेडिटर्स होंगे ना उसका 3/4 निकलेगा ना उसकी मेजोरिटी निकलेगी। इस सवाल में क्यों ना टोटल नंबर, because सवाल में उसने कुछ बताया ही नहीं कि कौन प्रेजेंट होगा, कौन एब्सेंट होगा, कौन वोट देगा, कौन वोट नहीं देगा। सही है? हाँ, अगर मेरे पास टोटल नंबर ऑफ क्रेडिटर में जितने मौजूद होंगे उसमें से जिन्होंने वोट किया होगा, प्रेजेंट एंड वोट लिखा हुआ है, जिन लोग चाहे वोट अगेंस्ट का हो या वोट फेवर का हो, सिर्फ उनको आप ऐड करेंगे, उन्हीं का 3/4 निकलेगा, उन्हीं की मेजोरिटी निकलेगी। Because जो न्यूट्रल रहा है तो उसको आप अगेंस्ट में क्यों लेके जा रहे हैं, और जो न्यूट्रल रहा है उसको आप फेवर में क्यों लेके जा रहे हैं, तो उसको आप एक्सक्लूड ही कर दें प्यारे बच्चों। ये इसके पीछे लॉजिक होती है। एक बहुत जबरदस्त कोर्ट में एक मैटर पेश हुआ, बड़ा जबरदस्त कोर्ट में मैटर पेश हुआ, और ये लॉ के इंटरप्रिटेशन का मसला था। 2 मिनट आप सुन लें तो आपको थोड़ा सा इसमें फायदा हो जाएगा बच्चों, ये बड़ा जरूर। अगर आप कहेंगे मैं आपको वो कोर्ट केस स्टडी भी दिखा दूंगा। सही है। कोर्ट में मसला क्या हुआ, जो क्रेडिटर्स थे उनके पास 74.2% होल्डिंग थी, और एक और, मतलब क्रेडिटर्स कौन थे, ये बैंक्स थे, और एक और बैंक था, उसके पास रिमेनिंग कितना बचा, उसके पास 25.8% होल्डिंग थी। इस बैंक का नाम बैंक ऑफ पंजाब था, और ये बैंक ऑफ पंजाब जब क्रेडिटर की मीटिंग हुई, तो ये मीटिंग अटेंड करने गया नहीं। सही है, ये सुनिएगा, जब क्रेडिटर्स की मीटिंग हुई तो बैंक ऑफ पंजाब क्रेडिटर्स की मीटिंग अटेंड करने गया नहीं, और ये लोग जो मौजूद थे जिनके पास 74.2% था, इन्होंने restructuring को अप्रूव कर लिया।
जब restructuring को अप्रूव कर लिया तो बैंक ऑफ पंजाब ने, बैंक ऑफ पंजाब कहाँ गया? बैंक ऑफ पंजाब गया कोर्ट के पास और कोर्ट को कहा कि जी मैं तो इसको नहीं मानता। कोर्ट ने कहा क्यों नहीं मानते? उसने कहा मेरे पास 25.8% होल्डिंग है, 3/4 की बात की गई है, इनके पास 74.2% होल्डिंग है, तो 3/4 बनता ही नहीं है। टोटल क्रेडिटर की अमाउंट मेरी और उसकी मिला के 100 बनती है, इनके पास 74.2 है, तो ये तो लॉ पास ही नहीं हुआ, सही है, ये तो क्या कहते हैं, ये restructuring कर ही नहीं सकते। कोर्ट ने कहा क्या तुम प्रेजेंट थे मीटिंग में? उसने कहा नहीं। उसने कहा अगर तुम मीटिंग में प्रेजेंट ही नहीं थे तो इसका मतलब है तुम्हारे वाले तो मैं एक्सक्लूड कर दूंगा, तो मतलब 74.2 जो प्रेजेंट थे उन्होंने नहीं बल्कि 100% वोटिंग फेवर में दी है। क्या यहां तक बात समझ आती है आपको कि जो मौजूद थे 74.2 इनका 3/4 निकलेगा, तो 74.2% का 3/4 कितना निकलता है? Let's say 60%। तो 60% रिक्वेस्टेड शेयर होल्डिंग थी, 60% अगर लोगों ने फेवर में वोट दे दिया तो कहा 60% क्या, उन्होंने 74.2% सारे कैंडिडेट्स ने फेवर में दे दिया। आप इकलौते 25.8% लेके बैठे हुए हो। अगर आप मीटिंग में आते और मीटिंग में अगर आप अगेंस्ट में जाते, अगर आप अगेंस्ट में जाते, हाँ तब कानून पास नहीं हो पाता, तब restructuring नहीं हो पाती। जब आप मीटिंग में मौजूद ही नहीं थे तो मैं 100 का 3/4 थोड़ी लूंगा, जो बंदा मीटिंग में मौजूद ही नहीं था उसको माइनस कर दूंगा। मीटिंग में मौजूद कितने लोग थे? 74.2% वाले, उनका 3/4 लूंगा। क्या यहां तक बात समझ आती है प्यारे बच्चों? और मेरी बात सुनिएगा, सेक्शन 279 की लॉजिक में अगर जाना है ना, सेक्शन 279 की लॉजिक में अगर जाना है तो कल को ये बैंक ऑफ पंजाब जब कोर्ट में जाएगा और कोर्ट को बोलेगा भाई मैं तो ऐसी मीटिंग को मानता ही नहीं हूं, लोन देते हुए तो ऐसा कुछ था ही नहीं कि मीटिंग वगैरह होगी। कोर्ट कहेगा बेटा खबरदार, सेक्शन 279 के तहत वो मेरे पास आए थे, वो मेरे पास आए थे और मेरा ऑर्डर था कि मीटिंग कॉल की जाए और मीटिंग में ये मामला तय पाए जाए। क्या समझ आ रही है? तभी कोर्ट के पास जाए जाते हैं मीटिंग के, because एक क्रेडिटर सारे क्रेडिटर को इकट्ठा नहीं कर पाएगा, एक मेंबर सारे क्रेडिटर को इकट्ठा नहीं कर पाएगा, एक कंपनी सारे क्रेडिटर को इकट्ठा नहीं कर पाएगी, मैटर को रिजॉल्व कैसे किया जाएगा? तो इस मामला, और कोई वाइंडिंग अप के लिए ना चला जाए, कोई वाइंडिंग अप की पिटीशन फाइल ना करते, तो फौरन से सेक्शन 279 में जाओ और फौरन से कोर्ट के पास जाओ कि मुझे मीटिंग कॉल करने के लिए। अगर बीओपी अटेंड भी करता तब भी restructuring अप्रूव हो जाती, नहीं होती अबू बकर? अगर बीओपी अटेंड भी करता तो टोटल अमाउंट ऑफ क्रेडिटर्स 100 हो जाती। 25.8 किसके पास पड़ा हुआ है? बैंक ऑफ पंजाब के पास पड़ा हुआ है। 74.2 किसके पास पड़ा हुआ है? अदर बैंक्स के पास पड़ा हुआ है। अगर ये सारे के सारे फेवर में भी आ जाए और सिर्फ ये अगेंस्ट में आ जाए प्यारे बच्चों, और सिर्फ ये अगेंस्ट में आ जाए, सिर्फ ये अगेंस्ट में आ जाए, तो वो बात किस चीज की करता है? 3/4 वैल्यू होनी चाहिए। तो 3/4 तो 3/4 तो 175 बनता है। तो इसके ऊपर जो मैं आपसे इंटरप्रिटेशन बता रहा हूं उसके ऊपर पूरी लीगल केस है मेरे ऊपर, सही है? डन हो गया बच्चों?
बच्चों कुछ फायदा हुआ? तो एक अच्छा ट्रिकी एरिया जो 15 नंबर का आता है, 4-5 सवाल भी देख लिए और समझ आ गया कि अब हमने पढ़ना कैसे सब्जेक्ट को लेके कैसे चलना है। अच्छा बच्चों मेरी एक बात सुन लेंगे, अगर एक बात सुन लेंगे तो मैं 10 से 15 मिनट में इंशाल्लाह ऑफ कर दूंगा, फिर मंडे से हम इंशाल्लाह कंटिन्यू करते हैं। मेरी एक बात सुन लेंगे, मुझसे बस एक चीज समझ लें, अगर आप वाकई में लॉ को समझना चाहते हैं ना कि एक कानून बनता कैसे, कानून पे कानून कैसे बनते हैं, उसको समझना। हमारे मुल्क में एक AML act 2010 आया जो कि फेडरल गवर्नमेंट ने पास किया, SECP ने पास नहीं किया है। किसने पास किया है? फेडरल गवर्नमेंट ने, सही है। फेडरल गवर्नमेंट ने जब ये लॉ पास किया तो फेडरल गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई जिसका नाम क्या था? नेशनल एग्जीक्यूटिव। सिर्फ 10-15 मिनट देते आपका बहुत फायदा होगा इंशाल्लाह, बहुत फायदा होगा। फेडरल गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई जिसका क्या नाम था? जिसका नाम था प्यारे बच्चों national executive committee. Federal government ने एक और यूनिट बनाया जिसका नाम क्या था? फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट, जिसका नाम क्या था? Financial monitoring unit. Financial monitoring unit के दो काम थे, मतलब बहुत काम थे बट दो बड़े काम क्या थे। पहला काम था उसने रिसीव करनी थी suspicious transaction report and currency transaction report from reporting entities. Done हो गया बच्चों से यहां तक बात समझ आती है। रिपोर्टिंग एंटिटीज कौन थी? रिपोर्टिंग एंटिटीज मेरे पास फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस थी और DNFBP थी, डेजिग्नेटेड नॉन फाइनेंस बिजनेस। ठीक है, यहां तक बात समझ आती है। तो उसने फाइनेंशियल मॉनिटरिंग का सबसे पहला काम क्या था कि उसने सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट और currency transaction report reporting entity से इकट्ठे करनी है, रिसीव करनी है, और रिपोर्टिंग एंटिटीज क्या है? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और डेजिग्नेटेड नॉन फाइनेंस। अच्छा, यहां तक बात समझ आती है? चलिए मुझे थोड़ा जल्दी जवाब दे दें यार। अच्छा, जब इन्होंने इससे रिसीव करनी है तो एक्ट ने फिर बताना स्टार्ट किया, एक्ट ने बताना स्टार्ट किया और एक्ट ने कहा कि यार एक काम करें, ये जो रिपोर्टिंग एंटिटीज हैं, ये जो रिपोर्टिंग एंटिटीज हैं, ये क्या, इनका क्या प्रोसेस होना चाहिए, ये लोग किस तरीके से रिस्क असेसमेंट करें, ये लोग क्या कंट्रोल्स बनाए, ये लोग किस तरीके से कस्टमर ड्यू डिलिजेंस करें, ये लोग किस तरीके से नो your customer करें, ये सारे मामलात के ऊपर एक्ट ने बताया और कानून बताया गया कि जी आपको करेंसी ट्रांजैक्शन रिपोर्ट और सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट किसको जमा करानी है, किसको जमा करानी है, फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट को जमा करानी है। क्या यहां तक बात समझ आती है? अच्छा, इनके ऊपर कौन बैठा हुआ होगा? इनके ऊपर बैठा हुआ होगा रेगुलेटरी अथॉरिटी। मुझे बता दें पाकिस्तान में जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उनकी रेगुलेटरी अथॉरिटी कौन है? लेट से अगर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बैंक है तो उसकी रेगुलेटरी अथॉरिटी कौन सी है, जल्दी से बता दें, जल्दी बता दें प्यारे बच्चों। State bank of Pakistan. तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से कहा गया कि जी आप भी बैंकों के लिए कोई ना कोई मनी लॉन्ड्रिंग की गाइडेंस बनाते रहे। अच्छा, इसी तरीके DNFBP जो हमारे पास है, जो DNFBP हमारे पास बहुत सी हैं, वो फॉल करती है किसके एम्बिट में फॉल करती है? वो SECP के एम्बिट में भी फॉल करती हैं, वो icap के एम्बिट में भी फॉल करती हैं, वो ICMAP के एम्बिट में भी फॉल करती है। इन सब के एम्बिट में जब फॉल करती है तो इनसे कहा गया और इससे कहा गया कि जब आप इनको लाइसेंस दे रहे हो तो आपने AML से कंप्लायंस इंश्योर करनी है, इनको दिन बर दिन महीना बाय महीना इनको गाइडेंस प्रोवाइड करनी है, ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी है। और इसी तरीके से इनसे भी कहा गया कि आपने रिपोर्टिंग एंटिटीज को जो आपके एम्बिट में फॉल करती है, जो आपके एम्बिट में फॉल करती है, आप रेगुलेटरी अथॉरिटी हो, तो आपने इनके ऊपर भी इनको भी गाइडेंस देनी है और इनकी लाइसेंसिंग कंडीशन में और सारी चीजों में AML को एम्बेडेड करना है। सही है? तो हुआ क्या, ये जो सारी बातें थी ये कानून एक्ट में बताई गई थी, इन सबके मामलात कहां बताए गए हमें? AML regulation 2020 में बताए गए। क्या यहां तक बात समझ आती है? और AML regulation 2020 को किसने बनाया? SECP ने बनाया। और SECP ने सारी की सारी कंपनीज में नहीं बनाया। अगर एक ऐसी कंपनी है जो टेक्सटाइल का बिजनेस करती है तो टेक्सटाइल का बिजनेस चूंकि पब्लिक से डिपॉजिट ही इकट्ठा नहीं करती तो उसके ऊपर क्यों अप्लाई होगा भाई? उसके ऊपर तो अप्लाई नहीं होगा। हाँ, लेकिन अगर कोई इंश्योरेंस है, कोई ब्रोकर है, अगर इंश्योरेंस या ब्रोकर है उनके ऊपर लाजमी अप्लाई होगा, जो पैसों की लेन देन कर रहे होते हैं। सही है, जहां पे पैसों की इन्वॉल्वमेंट हो रही होती है, जो हमारे पास NBFCs हो गई, म्यूचुअल फंड्स वगैरह हो गए। क्या यहां तक बात समझ आती है बच्चों? अच्छा, तो इसका मतलब है इन लोगों ने उनको गाइडेंस प्रोवाइड कर दी गई है और इन लोगों ने सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट किसको जमा करानी है? सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट मेरे प्यारे बच्चों किसको जमा करानी है?
फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट को। फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट क्या करेगा, जहां उसके पास ये रिसीव होगी ये उसको एनालाइज करेगा और एनालाइज करके मेरे प्यारे बच्चों जल्दी से मुझे बता दें, जल्दी से मुझे बता दें, ये किसको फॉरवर्ड करेगा, ये किसको फॉरवर्ड करेगा? ये फॉरवर्ड करेगा एजेंसीज को, सही है। ये फॉरवर्ड करेगा नैब प्लस FIA, जो भी आपकी एजेंसीज हैं, जो भी आपकी इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूटर एजेंसी, उनको फॉरवर्ड करेगा। ये एजेंसी तो खुद एक बॉडी कॉर्पोरेट है, ये किसको करेंगी? ये आगे फॉरवर्ड करेंगी एक इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को। और ये इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर फॉर एग्जांपल ये कस्टमर आया और ये कस्टमर बैंक के पास गया और बैंक के पास 50 लाख रुपए का कैश जमा कराया, 50 लाख रुपए का कैश जमा कराया, सही है, 50 लाख रुपए कैश जमा कराया या 50 लाख की ड्राइंग करी और 100 डिफरेंट अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर रहा है, 100 डिफरेंट अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर रहा है, सही है। बैंक को कुछ गड़बड़ लगी, बैंक को कुछ गड़बड़ लगी, बैंक ने फौरन से किसको बता दिया, बैंक ने फौरन से किसको बता दिया, बैंक ने फौरन से बता दिया फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट को बता दिया। फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट ने फौरन से किसको बता दिया, नैब FIA को बता दिया। जहां नैब FIA को बताया तो नैब FIA ने एक इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को अपॉइंट किया। इस इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के पास क्या राइट है, ये इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर प्रोविजनली उस प्रॉपर्टी को जो मनी लॉन्ड्रिंग से ली गई है उसको अटैच कर सकता है। जब प्रॉपर्टी अटैच हो जाएगी वो सुकून का सांस लेगा कि ये प्रॉपर्टी कोर्ट के अप्रूवल, सब इन सारे प्रोसेस में कोर्ट इन्वॉल्व है, सही है। तो कोर्ट के अप्रूवल से ये प्रोविजनली प्रॉपर्टी को अटैच कर लेगा कि वो सुकून होगा, ठीक है, पैसा मनी लॉन्डर का है लेकिन ये पैसा कहीं जाता नहीं because property में अटैच कर चुका हूं, ये बेच नहीं सकता, ठीक है। फिर ये क्या करेगा, फिर ये इसको शो कॉज नोटिस इशू करेगा कि बताओ भाई प्रॉपर्टी कहां से खरीदी, पैसा कहां से आया, इनकम कहां से कमाई, ठीक है। इन सारे मामलात में अगर हियरिंग वगैरह चलती है, चीजें चलती हैं, तो ये जो प्रोविजनल ऑर्डर होता है इसके कुछ डेज होते हैं। ये प्रोविजनल ऑर्डर फाइनल ऑर्डर में भी कन्वर्ट हो सकता है, फाइनल ऑर्डर अगेन कोर्ट के अप्रूवल से। और कोर्ट ये भी ऑर्डर दे सकती है कि भाई इसको फौरन से क्या किया जाए, अपने कब्जे में ले लिया जाए, अपने कब्जे में ले लिया जाए। या कोर्ट ये भी कह सकता है कि अगर प्रॉपर्टी बेच नहीं सकते, प्रोविजनल अटैचमेंट लगा दी, अटैचमेंट का मतलब ये प्रॉपर्टी अब मेरे से अटैच है, आप इसको बेच नहीं सकते, लेकिन ये पड़े पड़े रह के खराब हो जाएगी, तो कोर्ट कल को इसको बेचने का भी ऑर्डर पास कर सकता है। प्यारे बच्चों के यहां तक बात समझ आती है। और इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर क्या कर सकता है, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर किसी भी प्रेमिसेस को प्रॉपर्टी से रिलेटेड सर्च कर सकता है, किसी भी पर्सन को जो उस प्रॉपर्टी से रिलेटेड है उसको भी सर्च कर सकता है, उसको इन्वेस्टिगेट भी कर सकता है। क्या यहां तक बात समझ आती है आप सबके?
बच्चों ये हमारे पास एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड एक स्ट्रक्चर है। लॉ और कानून इस तरीके से बने कि पहले लॉ आया कि जी आपने, लॉ आया कि जी इन लोगों ने, रिपोर्टिंग एंटिटीज ने रिपोर्ट करनी है AML to the financial monitoring unit. तो भाई ये लोग रिपोर्ट कैसे करेंगे, इनका तो कोई कानून बताए। तो कानून बता दिया कि भाई आपने प्रोसेस बनाना है, असेसमेंट बनाना है, ये बनाना है। फिर लॉ फेडरल गवर्नमेंट ने कहा ये जो रिपोर्टिंग एंटिटीज होंगी ये तो ऑलरेडी मेरे कानून के तहत आ रही होंगी, ये तो इसके ऊपर ऑलरेडी या तो स्टेट बैंक बैठा होगा या SECP बैठा होगा या icap बैठा होगा। तो उनको कहा कि बेटा आप भी मॉनिटर करते रहो, आप भी असेस करते रहो, आप भी गाइडेंस देते रहो, आप भी सारी ट्रेनिंग्स वगैरह देते रहो। क्या यहां तक बात समझ आती है मेरे बच्चों? तो इसका मतलब है पेपर में अगर सवाल आएगा तो या तो आप कस्टमर हो गए, आपके एस्पेक्ट पे सवाल आ जाएगा। समझ आती है बात कि आप अगर एंटी मनी लॉन्ड्रिंग करने जा रहे हो तो क्या क्या हो सकता है आपके साथ, या आप ये कस्टमर ट्रांजैक्शन करने जा रहे हो किसके साथ, बैंक के साथ, तो बैंक चूंकि रिपोर्टिंग एंटिटी है तो आपकी क्या क्या जिम्मेदारी है, सवाल यहां से भी आ सकता है। और अगर बैंक ने ये रिपोर्ट कर दिया किसको, फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट को, और फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट ने आगे प्रोसिक्यूशन एजेंसीज को इन्वॉल्व कर दिया, इन्वेस्टिगेशन प्रोसिक्यूशन एजेंसी को इन्वॉल्व कर दिया, और उन्होंने एक इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को अपॉइंट कर लिया, तो वो जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर होगा उसके क्या क्या पावर एंड राइट्स हैं वो भी सारी चीज आ सकती है। सवाल मतलब तीन जगह में से किसी एक जगह से आएगा बच्चों कम। लेकिन खुदा ना खास्ता अगर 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 आप एक कंपनी हो, हैं, अगर आप एक कंपनी हो तो आपके ऊपर एक्ट भी अप्लाई होगा, और जल्दी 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 अगर आप एक कंपनी हो तो आपके ऊपर एक्ट भी अप्लाई होगा प्यारे बच्चों, और AML regulation भी अप्लाई होगी। और कंपनी भी बड़ी स्पेसिफिक कंपनी, कौन सी वाली कंपनी, अगर आप NBFC हो, ब्रोकर हो, बच्चों के यहां तक बात समझ आती है, मुदारबा हो, जबरदस्त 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 बच्चों। अच्छा जी, समर 2022 आ जाए जी। LRE is a partnership business duly registered with the relevant authorities. The company signed an agreement with Palm Housing Society that has launched a new housing scheme to sell the residential houses to general public. Adnan Zafar, one of the LRE sales agent, delightfully informed the partner that yesterday he booked 35 bungalows and provided the following details. Zaid Khalid, a leading businessman who is also an old customer of LRE, has booked 15 bungalows and has given a check equivalent to the amount required for Initial booking. However, he has requested to book the said bungalow in the name of his accountant. In the name of his accountant. Part 1. Part 2. Shahir Azam, a retired government official, has booked B's bungalow. He has paid full amount for all the bungalow in order to avail full payment discount. However, he has not yet provided his CNIC for fulfilling the LRE's mandatory record keeping requirement. अपना CNIC, ये बंदा अपना CNIC नहीं दे रहा, ये बंदा फ्लैट जो है वो अकाउंटेंट के नाम पे कर रहा है। प्यारे बच्चों, सवाल की रिक्वायरमेंट है under the applicable corporate laws, advise LRE, advise LRE, सही है। LRE क्या है? Real estate agency. On the legality and reporting responsibility in respect of the above transaction. कितना, तो इसका मतलब सवाल मुझे बताएं, सवाल किसके ऊपर अप्लाई हो रहा है? सवाल किसके ऊपर अप्लाई हो रहा है? सवाल LRE के ऊपर अप्लाई हो रहा है। LRE क्या है? LRE reporting entity है। तो रिपोर्टिंग एंटिटी ने क्या करना होगा प्यारे बच्चों? रिपोर्टिंग एंटिटी ने फाइल करना होगा किसको? फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट को। बस ये आपको आंसर इतना सा लग रहा है, लेकिन आप आंसर देखिएगा कि आंसर ड्राफ्ट किस तरीके से हो रहा है, आंसर ड्राफ्ट किस तरीके से हो रहा है। सबसे पहले section Zaid Khalid, legal person means companies, association, foundation, partnership, societies and any other legal person as may be defined in any other law. LRE is a partnership business duly registered with the relevant authorities. Therefore, it will fall under the AML Act 2010. Under the definition of legal person, and AML regulation will not be application, will not be applied assuming that it is not incorporated under the Companies Act 2017. ये बात समझ आ रही है प्यारे बच्चों कि आंसर सिर्फ और सिर्फ कहां से होगा? आंसर AML act से होगा, AML regulation से नहीं होगा। Because regulation जो आपके सिलेबस का पार्ट है वो किसने इशू करी है? वो SECP ने इशू करी है। और SECP किसके ऊपर अप्लाई होता है? कंपनीज के ऊपर अप्लाई होता है। क्या ये LRE company है? अच्छा जी, Reporting entity means financial institution and DNFBP and any other person notified. Designated non-financial business and profession means the following person. Real estate. क्या ये DNFBP हो गया? हाँ जी, क्या ये DNFBP हो गया? रियल एस्टेट क्या DNFBP हो गया? इसका बिजनेस रियल एस्टेट का ही है ना। क्या ये DNFBP हो गया? हाँ जी, DNFBP designated non financial business है, लेकिन ये नॉन फाइनेंशियल बिजनेस है, लेकिन इनको डेजिग्नेट किया गया because पैसा एट the end आता इधर ही है, बिल्डर्स के पास आएगा, रियल एस्टेट के पास आएगा, ज्वेलर्स के पास आएगा, तो चूंकि आएगा इनके पास पैसा तो इनको भी डेजिग्नेशन में डाल दिया, इसको डेजिग्नेट कर दिया गया है कि यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग सबसे ज्यादा होती है। LRE falls under the definition of reporting entity, that is DNFB। अब कहने में मजा आएगा कि every reporting entity shall file with FMU to the extent and in the manner prescribed by the FMU report of suspicious transaction conducted or attempted by it। सही है, ये पूरा लॉ मैंने लिखा प्यारे बच्चों।
ये पूरा मैंने लॉ लिखा और मैंने कहा LRE is required report the suspicious transaction report to the financial monitoring unit promptly, promptly, because the transaction seems to be the suspicious transaction। सही है, ये STR है, करेंसी का मसला नहीं है, ये सस्पिशियस ट्रांजैक्शन है। पहली फुर्सत में फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट को आपने प्रॉम्प्टली बताना पड़ेगा। करेंसी ट्रांजैक्शन रिपोर्ट का मसला होगा, 7 दिन की गुंजाइश है, 7 दिन के अंदर बता दो। डन हो गया प्यारे बच्चों। Shaheer Azam, every reporting entity shall conduct CDD in the manner as may be prescribed and in accordance with the provision of this act, entering into a business relationship. Every reporting entity, क्या ये रियल एस्टेट रिपोर्टिंग एंटिटी की डेफिनेशन फॉलो करता है? यस, ऊपर बता चुका हूं। Shall conduct customer due diligence, सही है। Where a reporting entity is unable to complete the CDD requirement, shall not open the account, commence business relation or perform the transaction, or shall terminate the business relationship if any, and shall promptly consider filing a suspicious transaction report in relation. तो अगर उसका NIC नहीं मिला तो इसका मतलब है आप अपने कस्टमर को जानते ही नहीं है। जब उसका NIC नहीं है तो इसका मतलब कस्टमर ड्यू डिलिजेंस तो हुई नहीं। तो पहला स्टेप होता है as CNIC has not been provided by the customer, therefore LRE shall not enter into the business relationship, and ये सबसे इंपॉर्टेंट है, transaction shall promptly consider filing suspicion transaction report to the financial monitoring unit। क्या यहां तक बात समझ आती है बच्चों? बेहतरीन होगी। ये बस ये आखिरी सवाल देख लें, ये आखिरी सवाल देख लें, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, फिर इसके बाद इंशाल्लाह ऑफ करते हैं। 7D apply होगा ना नातिक, CDD नहीं होगा तो ये इंपैक्ट होगा। लीगैलिटी कह रहा है ना, वो कह रहे हैं लीगैलिटी ऑफ the transaction बताए नातिक, तो अगर वो NIC नहीं देगा तो क्या ये ट्रांजैक्शन की लीगैलिटी है कोई? क्या ये ट्रांजैक्शन आप कर सकते हैं? नातिक साहब, आप म्यूचुअल फंड में जाएं बगैर NIC के, बगैर रिटर्न के, और आप बोले मेरा अकाउंट खोलें और ये पकड़े 50 लाख रुपए, मुझे 50 लाख रुपए के यूनिट्स देते हैं, लेगी वो आपसे म्यूचुअल फंड? आप बैंक में जाएं और बैंक को बोले मेरा अकाउंट खुलवा दो, लेकिन मैं NIC नहीं दे रहा, बस अकाउंट खुलवा दो, तुम नाम बता रहा हूं मैं इस नाम से खुलवा दो, खोलेगी आपका अकाउंट? सिर्फ अकाउंट खोलेगी नहीं, फौरन से कम्युनिकेट करेगी। किसको कम्युनिकेट करेगी? फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट को करेगी। भाई एक बंदा आया था और ये बंदा था और उसने ये हरकत करी है। चाहे आप ट्रांजैक्शन करो या ना करो, फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट को बताना पड़ेगा।
ये बड़ा जबरदस्त सवाल है, ये आखिरी सवाल बच्चों पर छुट्टी, ये आखिरी सवाल है, जरूर देखिएगा इसको। LPL was incorporated in 2019. Its principal line of business is to promote internationally renowned brand of clothes in Pakistan. In this respect, LPL signed an agreement with the various foreign entities for which it has to perform inward and outward foreign exchange transaction on regular basis using the sources permitted by the State Bank of Pakistan. However, sometime due to the urgency of the transaction, LPL remit the amount to the beneficiaries. यार जो पहला पैराग्राफ पढ़ता हूँ तो क्या लग रहा है? पहला पैराग्राफ पढ़ रहा हूँ तो क्या लग रहा है? ये लग रहा है? पहला पैराग्राफ पढ़ रहा हूं तो क्या लग रहा है? फेरा लग रहा है। On 5th December 2022, the company was informed through reliable sources that some of the remittances it made through unauthorized source have come to the knowledge of the regulators and consequently they have referred the matter to the prosecution agency. The agency is considering to appoint an officer for the investigation of LPL's affair, who would also make sure that the LPL does not transfer any of its properties, whether located within or outside Pakistan, till further notice. Under the provision of the relevant corporate law, advise LPL management about the risk related to LPL properties. कितने नंबर का सवाल है? जब ये सवाल पढ़ता हूं, ये पैराग्राफ पढ़ता हूं, तो आंसर कहां जा रहा है? आंसर जा रहा है AML की तरफ, ऐसा ही है बच्चों? आंसर कहां जा रहा है? सेकंड पैराग्राफ पढ़ता हूं तो क्या अप्लाई हो रहा है? जब AML देखता हूं तो AML के अंदर जो फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट होती है, तो रिपोर्टिंग एंटिटी ने फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट को रिपोर्ट करना होता है और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग मॉनिटरिंग यूनिट ने आगे as a agent investigate prosecution agency को रेफर करना होता है। प्रोसिक्यूशन एजेंसी क्या करेगी? एक इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को अपॉइंट करेगी। क्या सवाल में इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर अपॉइंट हो चुका है? क्या मैं इसका आंसर ये दूंगा कि रिपोर्टिंग एंटिटी ने फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट को बताना पड़ेगा? क्यों? ये हुआ है तभी तो फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट ने आगे फॉरवर्ड करी है, और जब इसको फॉरवर्ड करी तो इसने आगे मजीद फॉरवर्ड कर दी किसको? इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को। तो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर क्या कर सकता है? प्रॉपर्टी से रिलेटेड प्रोविजनली अटैच कर सकता है, सही, कोर्ट की अप्रूवल के बाद प्रोविजनली अटैच कर सकता है, फाइनल अटैच कर सकता है, सेल करवा सकता है, फॉरफिट करवा सकता है, और अगर बाहर प्रॉपर्टी पड़ी है तो उसको भी पाकिस्तान में मंगवा सकता है। जो कानून पाकिस्तान में अप्लाई होंगे पाकिस्तान की बाहर प्रॉपर्टी के लिए भी अप्लाई हो सकते हैं। क्या यहां तक बात समझ आती है? तो लॉ में आपने ये देखना बड़ा जरूरी है कि आप खड़े हुए किधर हैं।
ये सवाल आया कहां से? फेरा भी अप्लाई हो रहा है, AML भी अप्लाई हो रहा है, लेकिन फेरा के ऊपर प्रॉपर्टी के ऊपर बात नहीं करता। फेरा अगर आपने पढ़ा तो चैप्टर 19 लोन्स एंड गारंटी की बात करता है, चैप्टर 20 सिक्योरिटीज की बात, प्रॉपर्टी की बात नहीं करता है वो, सही है। तो फेरा एप्लीकेबल नहीं होगा। Under the applicable corporate laws मुझे क्या अप्लाई करना पड़ेगा? मुझे क्योंकि ये जो प्रोसिक्यूशन एजेंसी इन्वॉल्व हो चुकी है तो ये करेगा क्या, ये प्रॉपर्टी को ही छेड़ेगा। तो ये सारे मामलात कहां बताए गए? ये सारे मामलात AML act 2010 में बताए गए। डन हो गया बच्चों। और चूंकि ये कंपनी है लेट से, अगर ये कंपनी भी है तो AML regulation apply करने का ना सोचेगा AML, because SECP थोड़ी कहेगा कि इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के पास ये राइट है। यार SECP की क्या औकात कि वो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के राइट बताए? ये तो औकात किसकी होगी? ये तो इस मुल्क में जब फेडरल गवर्नमेंट ने कानून बनाया AML act, तो वहां पे बताया गया है कि जी यही आपके पास सारे कानून है, यही इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जो है ये सारे काम कर सकता है। क्या यहां तक बात समझ आती है बच्चों? अच्छा, जबरदस्त जबरदस्त। तो इंशाल्लाह प्यारे बच्चों, नेक्स्ट वीक से हमने क्या करना है, नेक्स्ट वीक से हमने एक काम ये करना है कि हम इंशाल्लाह चीजों को लेके बैठेंगे। For example COCG versus public sector rule, सही है, एक क्लास में इसको देख लेंगे। डन हो गया। रिवीजन के एतबार से, वैसे पढ़ चुके हैं रिवीजन के एतबार से। शेयर्स का एरिया हमारे पास काफी बड़ा है ना प्यारे बच्चों। शेयर्स में कंपनीज एक्ट भी है, फिर उसके बाद कंपनीज एक्ट के बाद मेरे पास सिक्योरिटीज एक्ट है, फिर मेरे पास PSX rule book है, फिर मेरे पास पब्लिक ऑफरिंग है, फिर मेरे पास प्राइवेट प्लेसमेंट है, सही है। इन सारी चीजों को हम इंशाल्लाह देख लेंगे। फिर फर्दर इशू भी है, सही है। इसी तरीके से हमारे पास फेरा है, तो हम फेरा को इस तरीके से देख लेंगे, लिंक करके देख लेंगे। इसी तरीके से हमारे पास शेयर से रिलेटेड बाय बैक है, रिडक्शन है, ट्रांसफर है, शेयर से रिलेटेड फिर हम चले टेक ओवर हो गया, इनसाइडर ट्रेडिंग हो गया, इन सबको एक साथ देख लेंगे। और ये सारे मामला या तो PSX में बताए गए हैं या सिक्योरिटीज एक्ट में बताया गया है, तो दोनों में फर्क है, यहाँ पे क्यों बताया है, यहाँ पे भी क्यों बताया, दोनों फर्क है, इसको भी एक बार क्विकली रिवाइज कर लेंगे। फर्दर इशू यहाँ पे लिख दिया मुद्दे से। क्या ये बात समझ आती है? मुझे आज के सेशन का कुछ फायदा हुआ आपको? NBFC भी देख लेंगे, मसला नहीं है। चले यार बच्चों, thank you so much, thank you so much, जज़ाकल्लाह बच्चों, जज़ाकल्लाह। नहीं फैजान देखिए, लॉ पूरा नहीं लिखना है, जो सवाल में लॉ एप्लीकेबल हो रहा है वो लिखना है।
WhatsApp GROUP पे सब बता देंगे तला साहब, WhatsAPP GROUP पे बता दूंगा मैं। कासा कॉन के मेंबर्स का thank you so much यार, उन्होंने बड़ा जबरदस्त ये अरेंजमेंट करवाया, सारे टीचर को इकट्ठा करा और एक क्या कहते हैं हर सब्जेक्ट पे वर्कशॉप्स वगैरह प्लान करा। तहरीन बिल्कुल बिल्कुल, आईफोन WhatsAPP GROUP पे आ जाएगा मेरा बच्चा। एक ड्राइव है, उस पर सारे जितने भी हैंडआउट्स अच्छे हैं और सारी चीजें जो लिंक्ड हो रही है वो सारी की सारी चीजें हैंडआउट्स जो है वो एक वन ड्राइव का लिंक है उस पर आ रही है। अब लाइक शेयर्स है तो शेयर से रिलेटेड हमारे पास जितनी भी चीजें हैं, तो पब्लिक ऑफिस सिक्योरिटीज एक्ट के जो पोर्शन है वो सारे यहाँ पे है, कुछ इलस्ट्रेशंस वगैरह, तो सारे हैंडआउट्स ऑलरेडी अवेलेबल है, सारे हैंडआउट्स ऑलरेडी अवेलेबल है। मुदस्सिर वाइंडिंग को इंशाल्लाह एक हैंडआउट के थ्रू सारा समराइज करा दूंगा। डन हो गया बच्चों, सब कुछ इंपॉर्टेंट है सर, लेकिन इंशाल्लाह पेपर से पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता दूंगा। हाँ जी क्लियर है बच्चों सारे यहाँ तक? मुलाकात करें नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह। चलें यार बच्चों, thank you so much, अपना बेहद ख्याल रखिएगा, जज़ाकल्लाह।